हेलो बच्चों, वेलकम टू ASPIRE ACADEMY। मेरा नाम है MK Sir। कैसे हैं आप सब? ठीक होंगे उम्मीद करते हैं सर। आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो class 10th का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। इसमें तीन चार पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे कि इसका कार्बन का एलोट्रोप्स फॉर्म क्या होता है, इसका कैटेनेशन प्रॉपर्टीज क्या है, उसके बाद नोमेनक्लेचर ऑफ कंपाउंड, उसमें हम लोग दो पॉइंट पढ़ेंगे नोमेनक्लेचर में, common system and IUPAC system of nomenclature. उसके बाद जो हम लोगों का टॉपिक होगा इसमें कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शन होगा। तो ये 10th के पॉइंट ऑफ व्यू से, CBSE और ICSE के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइए हम लोग इसको शुरू करते हैं, ठीक है ना। तो काफी मजेदार टॉपिक है। कहते हैं देखो कि कार्बन जो होता है, कार्बन एक नॉन मेटल है। कार्बन क्या है? कार्बन नॉन मेटल है, ठीक है ना, नॉन मेटल है, ठीक है। नॉन मेटल के खास बात होता है कि वो जब भी, भी बॉन्डिंग बनाएगा तो या तो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा या इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा, इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, सॉरी इलेक्ट्रॉन गेन करे, ये इंपॉर्टेंट बात नहीं है। देखो यहाँ सिर्फ और सिर्फ हम कार्बन की अगर बात करेंगे तो कार्बन में क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन जो होगा वो शेयर करके बनाएगा, ठीक है। उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे कि इलेक्ट्रॉन कैसे शेयर करता है। तो कार्बन का जो बॉन्डिंग नेचर होता है वो कोवेलेंट बॉन्ड होता है, ठीक है ना, कोवेलेंट। जैसे formation of covalent bond, covalent bond कैसे बनता है, तो याद रखना कोवेलेंट बॉन्ड दो नॉन मेटल एटम्स के बीच में वो सेम भी हो सकता है और डिफरेंट भी हो सकता है। जब दो नॉन मेटल एटम के बीच में इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होगा तो उस शेयरिंग के वजह से जो बॉन्ड बनेगा उस बॉन्ड को हम लोग कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं, ठीक है। तो पॉइंट हम लोग अभी जो कार्बन एंड इट्स कंपाउंड है तो इस पर हम चर्चा करेंगे कि कार्बन, कि कार्बन कितना बॉन्ड बनाता है। तो चलो उसको सीखते हैं कि कार्बन को टेट्रावैलेंसी क्यों कहते हैं, ठीक है ना। Tetravalency of carbon, tetravalency of carbon, ठीक है ना। कार्बन का टेट्रावैलेंसी क्या होता है, ठीक है। देखो टेट्रा वर्ड का मतलब होता है, टेट्रा मीन्स क्या होता है, टेट्रा मीन्स होता है फोर, ठीक है। और वैलेंसी मीन्स होता है, वैलेंसी मीन्स हम लोग जानते हैं कि बॉन्ड्स। तो कुल मिला के अगर हम देखें तो क्या हो जाएगा, four bonds. Carbon makes four bonds, carbon makes four bonds, ठीक है। कार्बन कितने बॉन्ड्स बनाएगा, तो चार बॉन्ड बनाएगा। यहाँ पर एक चीज और ध्यान रखना कि कार्बन चार बॉन्ड बनाता तो है, लेकिन कहाँ बनाता है उस पर हम लोग चर्चा करते हैं। थोड़ा सा क्लास इलेवेंथ का इंक्लूड कर देते हैं इसमें। जैसे कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, सिक्स। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, one S two टू एस टू और टू पी टू, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते टाइम में, ठीक, पी में ऑर्बिटल्स की संख्या कितना होता है, तीन, तो यहाँ हमारे पास पी के पास इलेक्ट्रॉन कितना है, दो, ठीक है ना, पी के पास इलेक्ट्रॉन दो है, तो यहाँ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना आया, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना आया, दो, ठीक है। तो Carbon यहाँ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दो है और हम लोग जानते हैं कि जितना अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा उतना ही बॉन्ड बनाएगा, तो यहाँ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दो है तो इसका मतलब दो ही बॉन्ड बनाना चाहिए, तो नहीं, Carbon. और ये जो कॉन्फ़िगरेशन है इसको हम लोग कहते हैं ग्राउंड स्टेट, ग्राउंड स्टेट। तो याद रखना कि Carbon ग्राउंड स्टेट में कभी भी कोई बॉन्ड नहीं बनाता। अब इसी को हम एक्साइटेड स्टेट में लिखेंगे C six excited state, C six excited state. Excited state कहने का मतलब है कि एक इलेक्ट्रॉन के एक ऑर्बिट से जंप करा के दूसरे ऑर्बिट में ट्रांसफर कर देना, ठीक है, उसी को हम लोग कहते हैं एक्साइटेड स्टेट। अब यहाँ से देखो तो क्या हो जाएगा, देखो तो इसका वन एस टू और टू एस वन और टू पी थ्री हो जाएगा, ठीक है। एक्साइटेशन का मीनिंग ही होता है कि एक इलेक्ट्रॉन को एक ऑर्बिट से जंप करा के दूसरे ऑर्बिट में भेज देने के प्रोसेस को हम लोग एक्साइटेशन कहते हैं। अब एक्साइटेशन के बाद देखो एस में ऑर्बिटल्स कितना होता है, सिंगल ऑर्बिटल्स होता है, तो यहाँ एक इलेक्ट्रॉन होगा। पी में ऑर्बिटल्स कितना होता है, तो यहाँ तीन होता है, ठीक है ना, पी में ऑर्बिटल्स तीन। अब कुल मिला के यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना आ गया, तीन पी के लिए और एक चार एस, एस के लिए, तो कुल मिला के कितना हो गया, चार। तो देखो याद रखो कि carbon makes four bond in excited state. मैं अब यहां लिख देता हूं, याद रखना कि carbon makes four bonds, four bonds in excited state, excited state, इसको याद रखना, ठीक है। समझ गए कि Carbon चार बॉन्ड बनाता है, कहाँ बनाता है, तो Carbon एक्साइटेड स्टेट में बनाता है। अगर अब कोई तुमसे सवाल पूछे कि क्या Carbon ग्राउंड स्टेट में कोई बॉन्ड बनाता है, तो उसका आंसर होगा नहीं, Carbon ग्राउंड स्टेट में कभी भी बॉन्ड नहीं बनाता है। Carbon जब भी बॉन्ड बनाएगा तो वो हमेशा एक्साइटेड स्टेट में बनाएगा। और एक्साइटेशन किसे कहते हैं कि जब एक ऑर्बिटल का एक इलेक्ट्रॉन जंप करके किसी दूसरे ऑर्बिटल में हम लोग ट्रांसफर कर देते हैं तो उस टोटल प्रोसेस को हम लोग कहते हैं एक्साइटेशन, ठीक है। सिंपली ध्यान रखना, यहाँ नाम में ही छुपा हुआ है Carbon tetra valency. Tetra word का मतलब होता है फोर और वैलेंसी का मतलब होता है बॉन्ड्स, तो कुल Carbon चार बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। और इसका बॉन्डिंग जो नेचर होगा वो कोवैलेंट बॉन्डिंग नेचर होगा, शेयरिंग के साथ होगा, ठीक है। तो कोवैलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन जो होगा वो इलेक्ट्रॉन्स के शेयरिंग के होगा। और यहाँ जो याद रखना, शेयरिंग जो होता है वो म्यूचुअल शेयरिंग होता है। म्यूचुअल शेयरिंग कहने का मतलब है कि दोनों एटम्स के बीच में जब इलेक्ट्रॉन का शेयर होगा तो बराबर होगा। ठीक, आप इसको नोट कीजिए। तो हम एक एग्जाम्पल लेके हम आपको कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में हम बताते हैं, ठीक है ना। ये जितना भी है इसको नोट कर लो। देखो इसके बाद देखो कि Carbon का कोवेलेंसी के लिए इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे होता है शेयरिंग के लिए, ठीक है। कोई भी नॉन मेटल एटम्स के बीच में कोवेलेंट बनेगा तो अदर एटम्स के साथ भी बॉन्डिंग कर सकता है और आइडेंटिकल एटम्स के साथ में भी बॉन्डिंग कर सकता है, उसी को कोवेलेंट कहते हैं। कोवेलेंट बॉन्ड में शेयर जो होगा वो कैसा होगा, म्यूचुअल शेयरिंग होगा, ठीक है ना। शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसा होगा, म्यूचुअल शेयरिंग होगा, याद रखना इस बात को। जैसे कोवेलेंट बॉन्ड, कोवेलेंट बॉन्ड ये कैसे बनेगा, तो शेयरिंग से बनेगा, ठीक है ना, शेयरिंग से बनेगा। और शेयरिंग कैसा होना चाहिए, म्यूचुअल। म्यूचुअल कहने का मतलब होता है कि equal number, equal number of electrons, equal number of electrons between the two atoms, ठीक है ना, टू एटम्स, दोनों एटम्स जो होगा वो बराबर बराबर इलेक्ट्रॉन का शेयर करेगा। जैसे देखो यहाँ अगर हम हाइड्रोजन लेते हैं, एच टू मॉलिक्यूल्स बनाना है तो देखो एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, इसी दोनों को शेयर करेंगे, ठीक है। तो दोनों हाइड्रोजन क्या किया, अपने अपने एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर किया, और शेयर करने के बाद कौन सा बॉन्ड बनाए, एच बॉन्ड एच, जिसको सिंपली हम लोग क्या कहते हैं, एच टू। लेकिन इस चैप्टर में चूंकि हम Carbon Compounds के बारे में पढ़ रहे हैं तो हम लोग Carbon के कंपाउंड के बारे में पढ़ेंगे। तो वो भी क्या करता है, शेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो बनाएगा, अपने के साथ भी बना सकता है और अदर एटम्स के साथ भी बना सकता है। अब जैसे देखो Carbon के लिए हम लोग अगर देखते हैं तो क्या हो जाएगा कि formation, formation of methane, C H four को हम लोग क्या कहते हैं, मीथेन। आगे हम लोगों को पता चलेगा कि सी एच फोर को हम लोग मीथेन कहते हैं, ठीक है। तब मीथेन का फॉर्मेशन के लिए हम लोग जो देखेंगे वो क्या हो जाएगा, देखो हम इसको यहाँ पर बना रहे हैं, ध्यान से देखो, Carbon एक है तो Carbon, अब देखो और हाइड्रोजन कितने हैं, चार है, तो चार हाइड्रोजन है। अब देखो पॉइंट पॉइंट हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन तो होगा, अब ये इससे शेयर कर लेगा, ये इससे शेयर कर लेगा, ये इसके साथ और ये इसके साथ, ठीक है। तो Carbon का चारों के चारों हाइड्रोजन चार अलग अलग हाइड्रोजन से शेयर किया है, इसी को कहते हैं म्यूचुअल शेयरिंग, ठीक। तो जब यहाँ जो अब बॉन्डिंग बन रहा है वो कैसा हो रहा है, हाइड्रोजन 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 और हाइड्रोजन, ठीक है ना। इसी को सिंपली हम लोग सी एच फोर कहते हैं, ठीक, ठीक है। नोमेनक्लेचर में बताएंगे कि इसको मीथेन कहते हैं। बात समझ में आया। अब यहाँ जो शेयरिंग था वो डिफरेंट एटम्स के साथ में था, Carbon का हाइड्रोजन के साथ था। अब हम लोग देखेंगे कि Carbon और Carbon के बीच का जो शेयरिंग होगा वो खुद का कैसा होता है, ठीक है। तो इसको भी नोट कर लीजिए। अब देखो इसके बाद हम लोग देखते हैं कि फॉर्मेशन ऑफ इथेन, जैसे फॉर्मेशन, फॉर्मेशन ऑफ इथेन, ठीक है ना, इथेन के लिए तो इथेन का केमिकल फार्मूला क्या होता है, सी टू एच सिक्स होता है ना, इथेन का केमिकल फार्मूला सी टू एच सिक्स। अब देखो दो Carbon है तो Carbon, ठीक है, हमारे पास हाइड्रोजन कितना है सिक्स, तो H H H H H और एच। तो देखो सब जितना भी हाइड्रोजन है सबके पास एक एक इलेक्ट्रॉन है, और एक Carbon के पास वैलेंसी कितना होता है तो चार। तो देखो तो वन टू थ्री फोर, और इसके लिए भी कितना हो जाएगा फोर। अब ये वाला जो है इलेक्ट्रॉन वो इसके साथ शेयर करेगा, ये वाला इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर करेगा, ये वाला इसके साथ, ये यहाँ, और फिर देखो ये यहाँ। अब यहाँ ध्यान से देखोगे तो पता चलेगा कि इसमें Carbon Carbon के साथ भी शेयर किया है और Carbon हाइड्रोजन के साथ भी शेयर किया है इलेक्ट्रॉन को, लेकिन हर जगह म्यूचुअल शेयरिंग है। जैसे यहाँ एक Carbon Carbon से शेयर किया है तो ये वाला Carbon भी एक ही Carbon शेयर किया है। ऐसा कभी नहीं होगा कि एक Carbon दो इलेक्ट्रॉन शेयर करे और एक Carbon खुद अकेले और बॉन्ड बना ले, ऐसा नहीं हो सकता है। अब इसको अगर हम लोग लिखते हैं तो क्या हो जाएगा, carbon carbon hydrogen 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 hydrogen, और ये भी हो जाएगा हाइड्रोजन, जिसको सिंपली हम लोग सी टू एच सिक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। तो बात बिल्कुल समझ में आया कि सिंपली हो सकता है अपने आइडेंटिकल एटम्स के साथ में भी और डिफरेंट एटम्स के साथ में भी। अब सवाल ये आता है कि दो Carbon के एटम्स के बीच में जब अगर इलेक्ट्रॉन का शेयर होगा तो मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रॉन शेयर कर सकता है और दो Carbon एटम्स के बीच में मैक्सिमम बॉन्ड कितना बन सकता है, ठीक है। तो देखो मैक्सिमम बॉन्ड दो एटम्स के बीच में कितना बन सकता है उसको ध्यान में रखना। अब देखो यहाँ पर जैसे <clears throat> दो एटम है तो Carbon के दो एटम्स के बीच में मैक्सिमम छह इलेक्ट्रॉन्स का शेयर होगा और ट्रिपल बॉन्ड बन सकता है, ठीक। जैसे देखो Carbon Carbon, तो यहाँ तीन इलेक्ट्रॉन तीन इलेक्ट्रॉन, और इधर हम लोग ले लेते हैं हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, तो यहाँ, यहाँ देखो इसके साथ ये शेयर कर लेगा, इसके साथ ये शेयर कर लेगा और ये तीनों इसके साथ कर लेगा, तो क्या बनेगा, Carbon ट्रिपल बॉन्ड Carbon और हाइड्रोजन और फिर हाइड्रोजन, ठीक है। तो इसको हम लोग कहेंगे कि ट्रिपल बॉन्ड है, ठीक। तो हम लिख देते हैं, इसको याद रखना, maximum, maximum number of bonds, bonds between two carbon atoms, two carbon atoms. दो Carbon एटम्स के बीच में मैक्सिमम कितना बॉन्ड बनेगा? तीन। और जब कभी भी तीन बॉन्ड हो तो समझ जाना कि तीन बॉन्ड है तो दो बॉन्ड जो होगा वो पाई कहलाता है और एक बॉन्ड जो होगा वो सिग्मा कहलाएगा। सिग्मा जो होता है वह स्ट्रॉन्गर होता है, ठीक है, किसके कंपैरिजन में? पाई के कंपैरिजन में। और पाई बॉन्ड जो होता है वह वीक होता है। तो याद रखना किसी भी दो एटम्स के बीच में अगर बॉन्ड बन रहा है तो एक सिग्मा हो सकता है, एक से ज्यादा नहीं हो सकता है, ठीक है ना। In in any two atoms only one sigma bonds are formed, ठीक है ना। किसी भी दो एटम्स के बीच में अगर बॉन्ड बनेगा तो वहां सिर्फ और सिर्फ एक सिग्मा बॉन्ड बनेगा, उसके अलावा जो बॉन्ड बन रहा है दो एटम्स के बीच में वो सब पाई कहलाएगा। जैसे देखो Carbon डबल बॉन्ड Carbon है, इसमें सिग्मा कितना होगा? तो एक सिग्मा होगा और एक पाई बॉन्ड होगा, ठीक है। तो ये हमारा तीनों पॉइंट कंप्लीट हुआ। कोवैलेंसी किसके कहते हैं? Contribution of the atom sharing is known as the covalency, ठीक है। कोवैलेंसी का मतलब होता है म्यूचुअल शेयरिंग, जो हम पहले बता चुके हैं, ठीक है। उसके बाद देखो characteristics of the covalent compound. Covalent compound के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में अगर हम लोग चर्चा करेंगे तो क्या होगा, इसमें जो होगा यह मॉलिक्यूल्स अकेले भी एग्जिस्ट कर सकता है, they exist as the single molecules, ठीक है ना। पहला पॉइंट है these compounds are molecules in the nature, ठीक है। Molecular in nature, molecular in nature कहने का मतलब है कि अकेले भी रह सकता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट है कि these are insoluble in water, मतलब Carbon का जो compounds जो भी बनेगा वाटर में इनसोल्युबल होगा। जैसे चारकोल है, ठीक है ना, कोयला है, वुड है, इसको पानी में डालेंगे तो डिजोल्व होगा, बिल्कुल नहीं होने वाला। डायमंड है, ग्रेफाइट है, ये सबको पानी में डालेंगे तो डिजोल्व होगा नहीं। सोलेबल का मतलब होता है कि डिजोल्व कर लेना, इनसोलेबल का मतलब होता है वाटर मॉलिक्यूल्स में सोलेबल नहीं होगा। लेकिन पेट्रोल, किरोसिन, ये सब सब्सटेंस में यह Carbon का जो compounds होगा वो आसानी से डिजोल्व कर जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद देखो तीसरा पॉइंट है the compounds are poor conductor of electricity. इस पर हम लोग चर्चा करते हैं पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी क्यों कहा जाता है। तो कोई भी Carbon के compounds होगा उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होता है, और फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होगा तो वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर नहीं करेगा, और इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर नहीं करेगा तो उससे करंट फ्लो नहीं होगा। इसलिए इसको हम लोग कहते हैं कि पुअर कंडक्टर या बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। थोड़ा देर में हम लोग बताएंगे कि ग्रेफाइट मतलब गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी क्यों होता है, क्योंकि उसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं, ठीक।
अब देखो, अब हम लोग चर्चा करेंगे कि allotropy form of the carbon का, ठीक है। तो एलोट्रोपिक फॉर्म ऑफ क्या कहते हैं, एक ऐसा प्रॉपर्टीज है कि किसी भी एलिमेंट्स का दो या उससे अधिक फॉर्म्स इस नेचर में पाया जाता है, ठीक है ना। The property due to which the element exist in two और more forms which is differ the physical properties. वैसे मतलब एक ही सब्सटेंस का दो या उससे अधिक फॉर्म्स इस नेचर में पाया जाएगा जिसका फिजिकल प्रॉपर्टीज सेम होगा, लेकिन Chemical Properties या केमिकल नेचर उसका अलग-अलग होगा, उसको हम लोग कहते हैं एलोट्रॉपी। और इसके वेरियस फॉर्म को हम लोग कहते हैं एलोट्रॉप्स फॉर्म कहते हैं। इसके वेरियस फॉर्म्स को हम लोग क्या कहते हैं, एलोट्रॉप्स फॉर्म्स कहते हैं, उसी को हम लोग एलोट्रॉप्स फॉर्म कहते हैं। तो देखो, carbon exist in mainly two forms, एक क्रिस्टलाइन और एक एमॉर्फस, ठीक है ना। The crystalline form diamond and graphite and the amorphous form of the coal, charcoal, lamps, black, etc. अब यहाँ पर allotropes form of the carbon कितना आ रहा है, मेनली दो तरीके का, कौन कौन, एक क्रिस्टलाइन और दूसरा एक एमॉर्फस। और ये सब के सब जो फेज होगा वो कैसा फेज होगा, सॉलिड फेज होगा, ठीक है ना। तो क्रिस्टलाइन में दो इंपॉर्टेंट है, कौन कौन, एक डायमंड है और दूसरा ग्रेफाइट है, ठीक है। लेकिन एमॉर्फस के फॉर्म्स में देखेंगे तो चारकोल, लैम्प, ब्लैक, ईटीसी हम लोग मानते हैं। अब सवाल यह है कि क्रिस्टलाइन किसे कहते हैं और एमॉर्फस किसे कहते हैं, हम लोग इसको समझते हैं, उसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे। तो देखो, क्रिस्टलाइन कहने का मतलब है, क्रिस्टलाइन यह एक सॉलिड होता है, ठीक है ना। इसमें क्या होगा क्रिस्टलाइन सॉलिड में कि the, the arrangement of, the arrangement of, arrangement of constituent particles, constituents particles, particles are well arrangement, well arrangement, इसका वेल अरेंजमेंट होता है, ठीक है। इसमें क्या होगा कि शार्प मेल्टिंग पॉइंट होगा, शार्प मेल्टिंग पॉइंट होगा, ठीक है। और इसका डेफिनेट शेप और साइज होगा। क्रिस्टलाइन सॉलिड का जो शेप और साइज जो होगा वो कैसा होता है कि they have, they have definite, definite shape and size, shape and size, ठीक। एक तो इसका कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का अरेंजमेंट जो होगा वेल अरेंजमेंट होगा। जैसे मान लो कि एग्जांपल के लिए अगर हम NaCl लेते हैं तो हर एक प्लस के बाद, जैसे सोडियम प्लस, उसके बाद क्लोरीन माइनस, फिर उसके बाद Na प्लस, ठीक है। यहाँ देखो Cl माइन, Cl minus, यहाँ पर सी एल माइनस और फिर उसके बाद क्या हो जाएगा एन ए प्लस और फिर उसके बाद हो जाएगा सी एल माइनस। फिर यहाँ देखोगे तो क्या हो जाएगा N A plus C L minus और फिर यहाँ पर हो जाएगा एन ए प्लस। ध्यान में रखना कि यह एक वेल अरेंजमेंट होता है। तो देखो हम जानते हैं कि नेगेटिव और पॉजिटिव के बीच में फोर्स जो लगता है वो कैसा है, जब चार्ज अपोजिट तरह का हो तो वहाँ पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है, और चार्ज जब सेम हो तो वहाँ पर कैसा लगता है, फोर्स ऑफ रिपल्सन। तो यहाँ जो भी चार्ज है वो सब कैसा फोर्स लगाएगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का। हर जगह कैसा फोर्स लग रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का। इसीलिए क्रिस्टलाइन सॉलिड का शेप कभी भी बदलता नहीं है, ठीक है, और उसको हम लोग कहते हैं कि वेल अरेंजमेंट है, ठीक। लेकिन अगर वही बात अगर हम एमॉर्फस सॉलिड के लिए करेंगे, ठीक है ना, अगर हम एमॉर्फस सॉलिड की बात अगर हम लोग करते हैं तो एमॉर्फस सॉलिड का वेल अरेंजमेंट नहीं होता है। जैसे प्लास्टिक, रबर, ग्लास, इस सब का क्या है कि हल्का सा फोर्स लगाएंगे तो उसका शेप डिस्प्लेस कर जाएगा, अलग हो जाएगा, स्प्रिंग हो गया, ठीक है। तो उसमें हम लोग याद रखेंगे एमॉर्फस सॉलिड के लिए कि एमॉर्फस सॉलिड जो होता है, एमॉर्फस सॉलिड को, और एक चीज याद रखना कि एमॉर्फस सॉलिड को हम लोग नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड भी कहते हैं, ठीक है ना। क्या कहते हैं इसको, नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड भी कहते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा कि the arrangement, the arrangement of constituent, constituent particles, particles are not arranged, not arranged in orderly arrangement, in orderly arrangement. इसका अरेंजमेंट एक ऑर्डर में नहीं होगा, समझ रहे हैं। जैसे जहां मर्जी उधर हो सकता है। जैसे देखो ये ए है, यह बी है, फिर बी हो सकता है, फिर सी हो सकता है, फिर ए हो सकता है, ए हो सकता है, ए हो सकता है, बी हो सकता है, बी हो सकता है, सी हटा दो, दो ही तरह का एलिमेंट लेते हैं, फिर ए हो स-, ए हो सकता है, मतलब कोई भी एलिमेंट कहीं भी हो सकता है। इसीलिए इसका शेप भी डेफिनेट नहीं होता है, शेप साइज जो होगा यह डेफिनेट नहीं होता है, याद रखना। फोर्स लगेगा, थोड़ा सा भी फोर्स लगेगा तो बदल जाएगा, लेकिन क्रिस्टलाइन सॉलिड पर अगर हम लोग फोर्स लगाते हैं थोड़ा बहुत भी तो उससे उसके कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसको याद रखना, ये दोनों पॉइंट का। और इसका आखिरी पॉइंट है कि फुलरीन्स क्यों कहते हैं। इसका जो तीसरा एलोट्रोप्स फॉर्म है, fullerenes form of the another class of the carbon allotropes. Allotropes का एक तीसरा फॉर्म है जो फुलरीन्स के फॉर्म में रहता है। तो इसमें याद रखना, इसमें जो अरेंजमेंट होता है ना कार्बन एटम्स का, Carbon और Carbon एटम्स का जब इसमें अरेंजमेंट होता है तो वो लगभग लगभग 60 molecule, 60 atoms of the carbon arrange in the shape of football, football के शेप में अरेंज किया जाता है, इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं कि यह फुलरीन्स है, ठीक है ना। तो ये याद रखना। तो एलोट्रोप्स फॉर्म में Carbon का मेनली कौन कौन होता है, डायमंड और ग्रेफाइट। तो देखो डायमंड जो होता है वो बैड कंडक्टर होता है। डायमंड कैसा होता है, बैड कंडक्टर होता है ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी का। Bad conductor, bad conductor of heat and electricity, heat and electricity, ठीक है। डायमंड के क्या होता है, बैड कंडक्टर होता है हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के। लेकिन अगर हम इसमें ग्रेफाइट की बात करेंगे तो ग्रेफाइट गुड कंडक्टर होता है, मतलब ग्रेफाइट में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है। जैसे पेंसिल जो होता है ना, पेंसिल, ठीक है, उस वो ग्रेफाइट से बना हुआ होता है, उसका इंटरनल पोर्शन जिसमें हम लोग प्रिंट के लिए हम लोग इंक का इस्तेमाल उसमें जो होता है वो ग्रेफाइट का होता है। तो ग्रेफाइट जो होगा ना वो हमेशा उसको हम लोग कहेंगे कि गुड कंडक्टर होता है ग्रेफाइट, समझ गए ना। याद रखना कि ग्रेफाइट गुड कंडक्टर होता है, ठीक है। जैसे ग्रेफाइट जो होगा यह गुड कंडक्टर होता है, good conductor, good conductor of heat and heat and electricity. लेकिन एक चीज ध्यान देना कि इसे ये जो होता है इसको हम लोग इतना ही यूज कर सकते हैं कि इससे करंट फ्लो होगा, लेकिन इससे हम कोई कंडक्टर के यूज करके बल्ब पंखा चला ले वो नहीं हो सकता है। सिर्फ इसमें याद रखना कि इससे करंट फ्लो होता है। ऐसा क्यों होता है? Due to, due to presence of, presence of free electron, इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होता है जिसके वजह से करंट फ्लो करता है, ठीक है। तो आप समझ गए एलोट्रोप्स फॉर्म किसे कहते हैं। याद रखना कि वैसे प्रॉपर्टीज जो दो या उससे अधिक फॉर्म में पाया जाए होता हो, ठीक है, लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टीज तो सेम होगा लेकिन Chemical Properties उसका डिफरेंट होगा, उसी को हम लोग कहते हैं एलोट्रोप्स फॉर्म, ठीक है ना। उसमें Carbon के लिए दो है, डायमंड और ग्रेफाइट, मतलब क्रिस्टलाइन और एमोर्फस तक क्रिस्टलाइन का दो हो जाएगा, डायमंड और ग्रेफाइट, और एमोर्फस के लिए चारकोल हो सकता है, और वो कोल हो सकता है, लैंप हो सकता है, ब्लैक हो सकता है, इस, ये सब। तीसरा जो पॉइंट है इसमें याद रखना, फ्यूलरेन्स किसे कहते हैं, तो ये भी एक Carbon का एलोट्रोप फॉर्म है जिसमें 60 Carbon एटम्स को फुटबॉल के रेंज, फुटबॉल के शेप में अरेंजमेंट किया जाता है, इसीलिए उसको हम लोग फ्यूलरेन्स कहते हैं। समझ गए? तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं कि क्या है। नेक्स्ट पॉइंट है कि यूनिट नेचर ऑफ Carbon, जिसका जो इसमें है पॉइंट जो है वो है केटेनेशन प्रॉपर्टीज की। केटेनेशन प्रॉपर्टीज किसे कहते हैं, ठीक है ना। तो केटेनेशन प्रॉपर्टीज वैसे प्रॉपर्टीज को कहते हैं, केटेनेशन प्रॉपर्टीज वैसे प्रॉपर्टीज को कहते हैं जिसमें एक एटम से कनेक्ट होते होते एक लॉन्ग चेन फॉर्म बना ले, बहुत बड़ा बना ले, उसी को क्या कहते हैं, केटेनेशन प्रॉपर्टीज। अब चूंकि Carbon है इसलिए इसको कैटेनेशन कहते हैं, ठीक है। सवाल पूछेगा कभी भी कि सबसे ज्यादा वो कौन सा एलिमेंट्स है जिसमें केटेनेशन प्रॉपर्टी ज्यादा होता है, तो आप याद रखिएगा Carbon. थोड़ा सा हम आगे और एटम्स का भी चर्चा करेंगे, लेकिन चूंकि यह कंपाउंड ऑफ Carbon की बात है तो इसलिए हम Carbon की बात कर रहे हैं। आप इसमें समझना, केटेनेशन प्रॉपर्टीज एक वैसे प्रॉपर्टीज को कहते हैं जो एक एटम से कनेक्ट होते होते एक लंबा चेन बनाने का कैपेसिटी रखता हो, उसको हम लोग कैटेनेशन प्रॉपर्टीज कहते हैं, ठीक है ना। खुद में जैसे देखो Carbon का अगर चेन बनाना था, Carbon Carbon Carbon, हम इसमें क्या कर सकते हैं, इनफाइनाइट नंबर ऑफ कार्बन्स का कनेक्टिविटी कर सकते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं केटेनेशन प्रॉपर्टीज, ठीक है। The extent of the catenation depends upon the strength of the bond between the atoms involved in the catenation, ठीक है ना। तो याद रखना कि कैटेनेशन जो होता है वो डिपेंड करता है कि मॉलिक्यूल्स का बॉन्डिंग नेचर कैसा है। तो आपको पता है कि Carbon एक वैसे एटम्स है जो खुद में मैक्सिमम कंटेंट कर सकता है Carbon के चेन को बनाने के लिए। अभी थोड़ा देर पहले हम आपको बताएं फ्लोरेंस के लिए, तो फ्लोरेंस में Carbon का कनेक्टिविटी कितना होता है, 60। अगर आप कैंडल की बात करेंगे, कैंडल की जिसको मोमबत्ती बोलते हैं, इसमें 25 Carbon होता है, ठीक है। तो properties of connectivity itself by the atoms is known as catenation properties और which is maximum in carbon, ठीक है। Carbon के बाद जो होता है वो होता है सल्फर का। हम सल्फर में मैक्सिमम जो एटम्स का एडिशन कर सकते हैं वो 8 एटम्स को कर सकते हैं। उसके बाद होता है फास्फोरस का, तो फास्फोरस के लिए जो हम लोग करेंगे मैक्सिमम होता है 4। तो ये तीन एलिमेंट्स को आप याद रखेंगे, ठीक है। कौन कौन, एक Carbon, Carbon में कितना इनफाइनाइट, सल्फर में फिक्स है 8, और फास्फोरस का कितना तो 4। ये ए या सल्फर जो होता है पुक्ट रिंग होता है, इस तरह से इसका कनेक्टिविटी होता है 8 एटम का। उसी तरह से फास्फोरस का देखोगे तो इसका भी जो कनेक्टिविटी होता है वो इस तरह का होता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। और फास्फोरस का भी देखोगे तो इस तरह का होगा, ठीक है। ट्राइवेलेंसी है तो क्रॉस बॉन्ड कर देंगे, सबका वैलेंसी पूरा हो जाएगा। तो इसी को कहते हैं कैटेनेशन प्रॉपर्टीज। याद रखना, कैटेनेशन प्रॉपर्टीज एक वैसे मॉलिक्यूल्स का, एटम्स का प्रॉपर्टीज है जिसमें मैक्सिमम एटम्स को कनेक्ट किया जा सके, उसे हम लोग कैटेनेशन प्रॉपर्टीज कहते हैं, ठीक है। उसके बाद Carbon में इनफाइनाइट नंबर ऑफ Carbon एक चेन में कनेक्ट हो सकता है, याद रखना। दूसरा पॉइंट है कि सल्फर, सल्फर में मैक्सिमम आठ, उसके बाद है फास्फोरस, तो फास्फोरस में कितना एटम्स कनेक्ट कर सकते हैं, चार, और उसका स्ट्रक्चर इस तरह से होता है, ठीक है। चलिए अब हम लोग इसका नेक्स्ट पॉइंट की बात हम लोग करते हैं, ठीक है। तो इसमें है कि saturated and unsaturated carbon compound किसे कहते हैं, ठीक है। तो सिंपल दोनों के लिए एक एक वर्ड याद रखना है, ठीक है, कि saturated किसे कहते हैं और unsaturated किसे कहते हैं। saturated Carbon कहने का मतलब है कि दो एटम्स के बीच में सिर्फ और सिर्फ सिंगल बॉन्ड हो, मतलब वहां पर डबल और ट्रिपल बॉन्ड का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, उसको हम लोग saturated कहेंगे, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, in saturated compound the valencies of all the carbon atoms are satisfied by the single bond between them, ठीक है। जितने भी Carbon यहाँ पर बॉन्ड बनाएगा वो सब के सब कैसा बॉन्ड बनाएगा, saturated फॉर्म में बनाएगा और सिंगल बॉन्ड बनाएगा। देखो जैसे हम देखते हैं कि फॉर्मेशन ऑफ मीथेन क्या हो जाएगा, formation of methane, formation of methane, ठीक है ना, फॉर्मेशन ऑफ मीथेन। तो मीथेन के लिए देखो Carbon, तो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, यहाँ सभी के सभी Carbon के साथ जो बॉन्डिंग है वो कैसा है, सिंगल बॉन्डेड Carbon है। अगर हम बात करते हैं ईथेन का, तो ईथेन के लिए क्या हो जाएगा, Carbon, Carbon, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हर जगह हाइड्रोजन है। यहाँ भी देखो जितने भी बॉन्ड्स सब है वो सभी के सभी बॉन्ड्स कैसा है, सिंगल बॉन्डेड है कि नहीं। तो जो भी सिंगल बॉन्डेड मॉलिक्यूल्स होगा, जैसे देखो सी फोर एच एट, यहाँ भी Carbon रिंग में तो है लेकिन कैसा है, सिंगल बॉन्डेड है। तो जो भी सिंगल बॉन्डेड रिंग होगा उसको हम लोग कहेंगे कि यह saturated Carbon है, ठीक है, या saturated कंपाउंड है। Unsaturated कंपाउंड में, while in the unsaturated compound the valency of the all carbon atoms is not satisfied with a single bond, इसमें सिंगल बॉन्ड से सेटिस्फाइड नहीं हो, in order to satisfy their valency they form double और ट्रिपल बॉन्ड। unsaturated की बात करेंगे ना, ये जो हमारा जितने भी कंपाउंड्स है ये सब कैसा है, तो याद रखना ये सब saturated है। कैसा है, saturated है। लेकिन unsaturated की बात करेंगे unsaturated की बात करेंगे अगर हम लोग unsaturated के, तो यहाँ पर ध्यान देना कि डबल बॉन्ड आ जाएगा, जैसे carbon डबल बॉन्ड carbon, जैसे C H two C H two, ठीक है। आप देख सकते हो C six H two H six benzene के लिए, ठीक है ना। तो इसका स्ट्रक्चर कैसा बनता है, इस तरह का बनेगा, डबल बॉन्ड, और हर जगह क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन, ठीक है। आप एसिटिलीन देख सकते हो, जैसे carbon triple bond carbon hydrogen और हाइड्रोजन, ठीक। तो saturated और unsaturated में आप याद रखिएगा कि वैसे मॉलिक्यूल्स जो सिर्फ और सिर्फ सिंगल बॉन्ड से बनता हो उसको हम लोग saturated कहेंगे, और जिसमें डबल बॉन्ड हो तो ट्रिपल बॉन्ड हो वैसे मॉलिक्यूल्स को हम लोग unsaturated कहते हैं। समझ के बात को, unsaturated कहते हैं। दोनों केस में saturated में भी ओपन स्ट्रक्चर ऑफ मॉलिक्यूल्स हो सकता है, कंपाउंड स्ट्रक्चर हो सकता है, मतलब क्लोज हो सकता है, ठीक है। unsaturated में भी ओपन स्ट्रक्चर भी हो सकता है और क्लोज भी हो सकता है, ठीक है। तो इस बात को याद रखना, ओपन स्ट्रक्चर और क्लोज स्ट्रक्चर किसे कहते हैं, ठीक। उसके बाद देखो, उसके बाद है कि इस चैप्टर का सबसे मतलब सेकेंड इंपॉर्टेंट इसको कह सकते हैं। अगर फर्स्ट इंपॉर्टेंट अगर हम लोग नोमेनक्लेचर रिएक्शन को मानते हैं तो फर्स्ट जो हम लोग मानेंगे कि वह नोमेनक्लेचर है। बहुत ही इंपॉर्टेंट यह टॉपिक है, समझ गए ना, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसको याद रखिएगा आईपैक नोमेनक्लेचर के लिए। इस पर हम लोगों को सबसे ज्यादा चर्चा करना है, ठीक है ना, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और सबसे ज्यादा इस पर हम लोग चर्चा करेंगे कि नोमेनक्लेचर क्या होता है। तो बेसिकली नोमेनक्लेचर को दो पार्ट्स में हम लोग बांट के रखे हुए हैं। नोमेनक्लेचर कितने तरह का होता है, तो दो तरह का होता है। कौन कौन, तो एक को हम लोग कहते हैं कॉमन सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर और दूसरे को हम लोग कहते हैं कि ट्राइवियल सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर, ठीक है। तो कॉमन सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर जो होता है उसको लिखने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि यह किस पर आधारित होता है, तो इसका तीन पॉइंट है जो याद रखना है। एक, कॉमन सिस्टम जो होता है वो होता है depends upon origin of organic compound की कंपाउंड का उत्पत्ति मतलब उसका खोज कैसे हुआ था, जिसने खोज किया उसके अकॉर्डिंग भी उसका नाम रख सकता है, ठीक है। तो ओरिजिन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड। दूसरा जो पॉइंट है इसमें प्रॉपर्टीज ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड, कि मॉलिक्यूल्स का प्रॉपर्टीज कैसा है उसके अकॉर्डिंग उसका हम लोग कॉमन नोमेनक्लेचर करते हैं। तीसरा जो पॉइंट होता है कि थिंक ऑफ डिस्कवरर, डिस्कवरर ने क्या सोच के रखा है वो वो जाने, ठीक है ना, उसने खोज किया तो वो अपना नाम रख देगा। लेकिन जब बात हम लोग आईपैक के करेंगे, आईयूपीएसी नेम का, नोमेनक्लेचर का, तो यह सिर्फ और सिर्फ डिपेंड्स रहता है स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड पर कि स्ट्रक्चर कैसा है, स्ट्रक्चर के देख के हम लोग उसका नाम लिखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला बात कि आईयूपीएसी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है international, international union of pure and applied chemistry, applied chemistry, ठीक है, international union of pure and applied chemistry, ये IUPAC का नोमेनक्लेचर होता है। इस नोमेनक्लेचर को स्टार्ट करने से पहले हम लोग Carbon के कुछ कोड के बारे में जानेंगे, जिसको हम लोग नाम लिखते हैं कि वह नेमिंग ऑफ Carbon है। हम लोग उसको याद रखेंगे तो बाकी जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं उसका लिखना बहुत आसान हो जाएगा। जैसे मान लो कि Carbon के संख्या, यहाँ पर हम हेडिंग देते हैं कि नेमिंग ऑफ Carbon, ठीक है ना, Carbon का नोमेनक्लेचर कैसा होता है, नेमिंग ऑफ Carbon, ठीक है ना। अगर Carbon के संख्या एक है, जैसे सी वन है, Carbon के संख्या कितना है, एक है, तो इसको हम लोग मीथ बोलेंगे। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, मीथ। अब देखो थोड़ा सा अलग समझा देते हैं, उसके बाद तुम देखना कि कैसे इसका यूज करेंगे। Carbon अगर दो हो, Carbon अगर दो हो तो इसको ईथ बोलते हैं। Carbon अगर तीन हो तो इसको हम लोग प्रोप बोलते हैं, ठीक है। Carbon चार है तो इसको हम लोग ब्यूट बोलते हैं। Carbon पाँच होगा तो इसको हम लोग पेंट बोलेंगे, ठीक है ना। इसको क्या बोलेंगे हम लोग, Carbon पाँच रहेगा तो पेंट, ठीक है। Carbon अगर छः रहेगा तो इसको हेक्स बोलते हैं। Carbon सात है तो इसको हेप्ट बोलेंगे। Carbon आठ है तो इसको ऑक्ट, और Carbon नौ है तो इसको हम लोग नन बोलते हैं। और Carbon की संख्या दस है तो इसको डेक कहते हैं। इसके अलावा दो और याद रखना, Carbon इलेवन और Carbon ट्वेल्व। एलेवेंथ क्लास में हंड्रेड तक का नोमेनक्लेचर पढ़ना है, class 10th में ट्वेल्व तक का पढ़ना है, ठीक है ना। तो अगर Carbon इलेवन है तो ये क्या हो जाएगा, ऑन डेक। देखो डेक का मीनिंग कितना होता है, टेन, और ऑन वर्ड का मतलब होता है एक, तो वन प्लस टेन तो कितना हो जाएगा, इलेवन, तो इसको क्या कहेंगे, ऑन डेक। सिमिलरली अगर हम लोग Carbon ट्वेल्व लिखते हैं तो क्या हो जाएगा, डू डेक। समझ गए क्या हो जाएगा, डू डेक। डेक का मीनिंग हो गया टेन और डू का मीनिंग कितना हो गया, दो। तो टू प्लस टेन अगर हम लोग करते हैं तो क्या हो गया, ट्वेल्व हो गया ना, ठीक। तो ये कोड याद रहेगा तो हम बहुत आसानी से किसी भी नोमेनक्लेचर को कर सकते हैं, ठीक है ना। अब देखो जैसे यहाँ पर Carbon दो है और हमको नोमेनक्लेचर पढ़ना है अल्केन का, और शुरू करेंगे भी अल्केन से। तो जब हमको अल्केन का नोमेनक्लेचर पढ़ना है तो इसका कोड क्या होता है, ईथ। Carbon अगर दो रहेगा तो इसका कोड कितना होता है, ईथ। करोगे क्या, ए एन ई इसमें जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, जब Carbon दो रहेगा तो इसका नाम हो जाएगा इथेन। ठीक है, अगर हमको नोमेनक्लेचर पढ़ना है अल्कीन का, ठीक है ना, तो अल्कीन का क्या है, ई एन ई, तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें जोड़ लेंगे तो क्या हो जाएगा यह इथीन। समझ गए ना, इथीन। अगर मान लो कि हमको पढ़ना है अल्काइन, ठीक है, तो अल्काइल, तो वाई एल जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, इथाइल। सिमिलरली उसी तरह से अगर हमको मान लो कि अल्काइन पढ़ना है तो अल्काइन के लिए क्या करेंगे, वाई एन ई जोड़ देंगे तो अब यही कंपाउंड क्या हो जाएगा, इथाइन। ठीक है ना, सिंपल कॉन्सेप्ट है। अगर आप इसको याद रख रहे हैं तो कोई भी कंपोनेंट्स का नोमेनक्लेचर करना आसान हो जाएगा। अल्केन पढ़ेंगे, मान लो ब्यूटेन है तो ब्यूटीन, ब्यूटेन हो जाएगा, अल्कीन पढ़ेंगे तो ब्यूटीन हो जाएगा, अल्काइन पढ़ेंगे तो ब्यूटाइन हो जाएगा। इस तरह से हम लोग नोमेनक्लेचर को रिप्रेजेंट करेंगे। तो दो तरह का नोमेनक्लेचर होता है, एक ट्राइबियल सिस्टम भी बोलते हैं या कॉमन सिस्टम। कॉमन सिस्टम जो आधारित होता है वो तीन पॉइंट है उसमें, ओरिजिन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड, दूसरा जो हमारे पास है वो है कि प्रॉपर्टीज ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड, और तीसरा है थिंक ऑफ डिस्कवरर। और मेरा IUPAC सबसे इंपॉर्टेंट है इस टॉपिक में। तो IUPAC का फुल फॉर्म याद रखना, international union of pure and applied chemistry होता है। ठीक है, यह जो आधारित होता है यह बेस्ड होगा सिर्फ और सिर्फ स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड पर। जिस तरह का स्ट्रक्चर होगा उसका हम लोग नाम लिखेंगे। नोमेनक्लेचर में नेमिंग ऑफ Carbon बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा। वन टू ट्वेल्व जैसे meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, oct, non, dec, undec, dodec. और इसका यूज कैसे करेंगे वो हम आपको बता चुके हैं। ठीक है, तो आइए हम लोग सबसे पहले शुरू करेंगे, शुरू करेंगे किसका, अल्केन का। ठीक है, ये अब हम लोग पढ़ते हैं कि अल्केन का नोमेनक्लेचर। हम लोग पढ़ेंगे अल्केन, अल्कीन और तब फिर हम लोग अल्काइन पढ़ेंगे। देखो तो अल्कीन जो होता है उसके लिए हम लोग समझते हैं कि अल्कीन, ठीक है, इसका आइडेंटिफिकेशन होगा, आइडेंटिफिकेशन जो होगा अल्कीन का यह होगा कि structure, structure contain, contain single bond only. ठीक है ना, स्ट्रक्चर के पास सिर्फ और सिर्फ सिंगल बॉन्ड होगा। स्ट्रक्चर के पास कैसा बॉन्ड होगा, सिंगल बॉन्ड होगा। ठीक है ना, सिंगल बॉन्ड होगा। इसका अगर हम जनरल फॉर्मूला की बात करें, जनरल फार्मूला की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, C N H two N plus two, C N H two N plus two इसका जनरल फार्मूला हो गया, ठीक है। इसका यह तीन तरह का होता है। एक हम लोग रखेंगे कि यह अनब्रांच्ड होता है, अनब्रांच्ड अल्केन, अनब्रांच्ड अल्केन, ठीक। दूसरा होता है ब्रांच्ड अल्केन, ब्रांच्ड अल्केन, ठीक है। तीसरा होता है साइक्लो अल्केन, साइक्लो अल्केन, ठीक है ना। एक चीज याद रखना, इलेवेंथ में रहते तब बाईसाइक्लो और स्पाइरो दोनों हम लोगों को पढ़ना रहता है। अब देखो हम लोग पहला जो नोमेनक्लेचर पढ़ेंगे वो है नोमेनक्लेचर ऑफ अनब्रांच्ड अल्केन, ठीक है। तो अनब्रांच्ड के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसका रूल्स हम लोग देख लेते हैं। अनब्रांच्ड अल्केन सिंपल, एकदम छोटा छोटा बात है, बहुत जल्दी निकल जाएगा, ध्यान से देखो। अनब्रांच्ड का रूल क्या हो जाएगा, रूल जो होगा वो होगा कि count, count all carbon atoms, all carbon atoms, carbon atoms and give, give suitable name. सभी Carbon एटम्स को हम लोग गिन लेंगे और उसका क्या करेंगे कि उसका नाम लिख देंगे, समझ गए। उसी को हम लोग कहते हैं कि अनब्रांच्ड है। जैसे मान लो कि C H three, C H two, C H two और सी एच थ्री है। हम इसको कई तरह से इस स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे देखो Carbon Carbon Carbon, हम लोग यहाँ चाहें तो हाइड्रोजन भी दे सकते हैं, ठीक है ना, हाइड्रोजन भी दे सकते हैं, चाहे तो नहीं दे, क्योंकि ये सबको पता है हाइड्रोकार्बन मॉलिक्यूल्स में Carbon अगर आप रिप्रेजेंट कर दिए तो जितना भी बॉन्ड्स कम हो रहा है Carbon का वो हाइड्रोजन से लिया जाता है। हम इसको और ऐसे भी कर सकते हैं लाइन स्ट्रक्चर में, ठीक है ना। लाइन स्ट्रक्चर में याद रखना, जहां से मॉलिक्यूल शुरू हो, जहां पर खत्म हो, जहां बेंट करता है ना, जहां भी बेंट करता है उसी को हम लोग Carbon कंसीडर करेंगे। तो इसमें Carbon कितना, एक दो तीन और एक चार, ठीक है। इसमें भी कितना, एक दो तीन और एक चार। इसको और हम लोग ऐसे लिख सकते हैं जैसे C H two C H two similar है ना, तो जैसे लिख सकते हैं कि सी एच थ्री और C H two, C H two कितना बार है तो टू टाइम्स है और सी एच थ्री, लेकिन कहीं पर भी इसमें ब्रांचिंग नहीं है तो इसीलिए इसको ऑन ब्रांच कहते हैं। अब इसमें Carbon चार होता है, नोमेनक्लेचर हम लोग पढ़ रहे हैं अल्केन का, तो चार Carbon के लिए क्या हो जाएगा, कोड होता है ब्यूट, और उसमें तुमको जोड़ देना है ए एन ई, तो नाम क्या हो जाएगा, ब्यूटेन, ठीक है। उसके बाद देखो एक और एग्जाम्पल देखो, जैसे मान लो कि सी एच थ्री एग्जाम्पल है, C H three, C H two, C H two, C H two और सी एच थ्री, इसमें Carbon कितना है, पाँच है, ठीक है। तो पाँच के लिए क्या हो जाएगा, पेंटेन, पाँच के लिए क्या हो जाएगा, पेंटेन, ठीक है। अब देखो इसको नोट कर लो। अब हम लोग पढ़ेंगे, जैसे अनब्रांच्ड हो गया ना, अब हम लोग पढ़ेंगे कि ब्रांच्ड अल्केन का नोमेनक्लेचर कैसा होता है। सिंपल सी बात है, अगर तीन Carbon रहता तो क्या लिखते हैं, प्रोपेन लिखते हैं। पांच Carbon है तो पेंटेन, दस Carbon रहता तो डिकेन लिख देंगे, ठीक है। चलो इसको नोट कर लो। उसके बाद देखो <clears throat> इसके बाद जो हम लोग पढ़ेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि नोमेनक्लेचर ऑफ ब्रांच्ड अल्केन। सबसे बेहतरीन टॉपिक वही है कि nomenclature of, nomenclature of branched alkane, branched alkane, branched alkane का नोमेनक्लेचर हम लोग करेंगे, ठीक है। तो ब्रांच्ड अल्केन बनेगा कैसे, तो उसके लिए याद रखना एक पॉइंट कि जब कभी भी हम लोग अल्केन से, अगर अल्केन से हाइड्रोजन निकाल लेते हैं तो वह बनता है अल्काइल। वो क्या बनेगा, अल्काइल। जैसे मान लो कि यहाँ पर दे रहा है कि सी एच फोर, तो यह क्या है, मीथेन है। सी एच फोर को हम लोग क्या कहेंगे, मीथेन है। और जब यहाँ से एक हाइड्रोजन हम लोग निकाल लेंगे तो यह कैसा बन जाएगा, सी एच थ्री, तो इसको क्या कहेंगे, मिथाइल, ठीक है ना, इसको क्या कहेंगे, मिथाइल। अब जैसे मान लो कि C H three, C H three है, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे कि यह इथेन है, और यहाँ से एक हाइड्रोजन अगर हम लोग निकाल लेते हैं तो यह क्या बन जाएगा, C H two C H three, जिसको और हम लोग लिखेंगे सी टू एच फाइव, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा, इथाइल, ठीक है ना, इसको क्या कहेंगे, इथाइल। इसका रूल जो होगा उससे पहले आप समझ लो कि सबसे पहले कि पेरेंट चेन किसे कहते हैं, ठीक है। पेरेंट चेन समझना बहुत जरूरी है। पेरेंट चेन किसे कहते हैं कि जो भी स्ट्रक्चर बनेगा मॉलिक्यूल्स का, उसमें जो लॉन्गेस्ट चेन जो होगा, लॉन्गेस्ट चेन, उसी को हम लोग कहते हैं कि पेरेंट चेन। तो क्या हो जाएगा, the longest chain, longest chain of structure, of structure is called, is called parent chain. उसी को हम लोग पेरेंट चेन कहते हैं। और पेरेंट चेन को शॉर्ट फॉर्म में हम लोग पीसी से रिप्रेजेंट करेंगे। शॉर्ट फॉर्म में हम लोग क्या करेंगे, पीसी से रिप्रेजेंट करेंगे। अगर किसी स्ट्रक्चर में, ठीक है ना, इसका रूल लिखते हैं, अगर किसी स्ट्रक्चर में पेरेंट चेन के, के साथ एक ही सब्स्टिट्यूएंट हो तो उसको क्या करेंगे, पहले हम लोग एक मॉलिक्यूल्स बना लेते हैं, आइडेंटिफाई कर लेंगे। जैसे मान लो कि C H three C H C H three, ठीक है, C H C H two C H three C H two C H two, C H three. अब देखो इसमें सबसे बड़ा चेन कौन है, ये वाला है, और जो बच गया, जो भी बच गया, जैसे देखो ये वाला, ये वाला मिथाइल इथाइल बच गया, इसको हम लोग कहेंगे कि यह सब्सटीट्यूएंट है। इसको क्या कहेंगे हम लोग कि सब्सटीट्यूएंट है। और जो सबसे लॉन्गेस्ट चेन होता है उसको हम लोग कहते हैं कि यह पेरेंट चेन होता है। ठीक, अब कंडीशंस आएगा कि पेरेंट चेन के पास अगर एक Carbon हो तो कैसे, एक सब्सटीट्यूएंट है तो उसका नोमेनक्लेचर कैसा होगा, दो होगा तो कैसा होगा, ठीक है, तीन होगा तो कैसा होगा, ठीक है, इसको नोट कर लिया। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट जो है हमारा वो देखो कि if, if a structure contain, contain only one substituent, only one substituent, then we apply, we apply nearest rule, nearest rule for counting, ठीक है ना। अगर एक ही सब्सटीट्यूएंट होगा तो हम लोग नजदीक वाला रूल इस्तेमाल करेंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर देखो C H three C H और फिर यहाँ पर सी एच थ्री है, सी एच टू और सी एच थ्री। देखो सबसे लॉन्गेस्ट चेन हमारा ये वाला है, ठीक है ना, ये वाला। अब देखो अगर हम इसको इधर से काउंटिंग करते हैं तो एक दो तीन, तीन नंबर पर सब्सटीट्यूएंट होगा, लेकिन इधर से काउंटिंग करते हैं तो दो नंबर पर, तो क्या हो जाएगा वन टू थ्री और फोर। तो जिधर से नजदीक होगा उसको लिखेंगे और उसके बाद सब्सटीट्यूएंट के पहले नाम लिखते हैं। तो सब्सटीट्यूएंट को आइडेंटिफाई करो, तो यहाँ जो सब्सटीट्यूएंट है वो कौन सा है, मिथाइल है ना, तो क्या लिखेंगे इसको, मिथाइल। और कितने नंबर पोजीशन पर है, तो टू, तो टू मिथाइल, टू मिथाइल। और टोटल पेरेंट चेन में Carbon की संख्या कितना है, चार, तो टू मिथाइल ब्यूटेन हो जाएगा, ठीक है ना, टू मिथाइल ब्यूटेन। चलो एक और एग्जांपल देखो, जैसे मान लेते हैं कि C H three, C H two, C H और फिर यहाँ पर सी एच थ्री है और यहाँ सी एच टू है और सी एच थ्री है, ठीक है। तो इस केस में दोनों तरफ से बराबर है, इस केस में क्या है कि दोनों तरफ से बराबर है, तो क्या हो जाएगा वन टू थ्री फोर फाइव। तो इस बार जो सब्सटीट्यूएंट है वो कितने नंबर पर है, तीन नंबर पर है। तो सब्सटीट्यूएंट कौन सा है, मिथाइल है। कैसे, तो इसमें एक ही Carbon है तो मिथाइल कहलाएगा ना, तो क्या लिखोगे, थ्री मिथाइल, थ्री मिथाइल और टोटल पेरेंट चेन में Carbon की संख्या पांच है, तो इसको लिख लेंगे थ्री मिथाइल पेंटेन। समझ के बात को। चलो उसके बाद है कि अगर स्ट्रक्चर के पास दो या उससे अधिक होगा तब हम लोग क्या करेंगे, ठीक है। जैसे कि if a structure, if a structure contain, contain more than, more than two substituent, more than one substituent, more than one substituent, then एक नंबर में अप्लाई नियरेस्ट रूल। तब हम लोग क्या करेंगे, अप्लाई नियरेस्ट रूल, ठीक है, तब हम लोग नियरेस्ट रूल का अप्लाई करेंगे, और नहीं तो हम लोग करेंगे अल्फाबेटिकल, अल्फाबेटिकल ऑर्डर, ठीक है। अब इस दोनों पर हम लोग एक एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, एक एग्जाम्पल देख लेते हैं कि कैसे होता है, ठीक है। आप इसको नोट कर लीजिए, ठीक। अब देखो जैसे यहाँ है, एक चीज और याद रखना, number of, number of identical, number of identical substituent, ठीक है। और यहाँ इसके लिए जो होगा वो कोड इस्तेमाल करेंगे। जैसे आइडेंटिकल सब्सटीट्यूएंट दो होगा तो वर्ड यूज करेंगे डाई, अगर आइडेंटिकल सब्सटीट्यूएंट अगर थ्री होगा तो वर्ड यूज करेंगे ट्राई, अगर फोर होगा तो वर्ड यूज करेंगे टेट्रा, अगर फाइव होगा तो इसके लिए वर्ड यूज करेंगे पेंटा, ठीक है ना। अब आइए हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे C H three C H और फिर यहाँ पर सी एच थ्री है, और मान लो C H two C H two और यहाँ सी एच थ्री है, और देखो सी एच टू और सी एच थ्री है, ठीक है ना। इसमें देखो जो लॉन्गेस्ट चेन है वो कौन सा है, लॉन्गेस्ट चेन ये वाला है, ठीक है। और इसमें देखो एक यहाँ मिथाइल ग्रुप है और एक यहाँ मिथाइल ग्रुप है, कौन नज़दीक है किधर से, इधर से काउंटिंग करेंगे तो वन टू थ्री पर है, और इधर से काउंटिंग करेंगे तो वन टू और वन टू पर है। तो नियरेस्ट इधर से है तो काउंटिंग हम लोग इधर ही से करेंगे, तो क्या हो जाएगा वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। अब चूंकि यहाँ पर दोनों के दोनों आइडेंटिकल है तो एक साथ लिखेंगे, कहाँ कहाँ है उसको रिप्रेजेंट करना, तो एक दो नंबर पर है एक चार नंबर पर है, तो टू कॉमा फोर लिखना है। और दोनों के दोनों कैसा है, आइडेंटिकल है, तो वर्ड यूज करेंगे डाई। और ये जो सब्सटीट्यूएंट है वो क्या है, तो मिथाइल, तो मिथाइल एक Carbon है तो मिथाइल, तो टू कॉमा फोर डाई मिथाइल। और टोटल पेरेंट चेन में Carbon की संख्या कितना है, छः, तो इसको क्या कर लेंगे हम लोग, हेक्सेन, ठीक है ना। चलो एक और एग्जांपल देखो, जैसे C H three C H है टू और फिर यहाँ पर सी एच है सी एच टू C H three, और मान लो कि सी एच टू है, सी एच है, और फिर मान लो कि सी एच थ्री है और यहाँ सी एच थ्री है। देखो तो यहाँ जो सब्सटीट्यूएंट है वो कैसा सब्सटीट्यूएंट है, एक मिथाइल है और एक में दो Carbon है तो इथाइल है। तो नजदीक किधर से हो रहा है, इधर से, तो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। ध्यान रखना लिखते टाइम में कि इथाइल जो होता है वो ई से शुरू होता है और मिथाइल एम से शुरू होता है। तो A B C D alphabetical जब हम लोग लिखेंगे तो ई पहले आएगा और एम बाद में आता है। तो ई के लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार नंबर पर है तो क्या हो जाएगा फोर इथाइल, फोर इथाइल, और देखो दो नंबर पर मिथाइल है तो क्या हो जाएगा टू मिथाइल, और टोटल पेरेंट चेन में Carbon की संख्या कितना है छः, तो इसके लिए क्या हो जाएगा हेक्सेन। तो फोर इथाइल टू मिथाइल और हो जाएगा हेक्सेन। ठीक है, तो ये हमारा नोमेनक्लेचर था। ठीक, उसके बाद कभी-कभी ऐसा आएगा कि जैसे दोनों सिमिलर पोजीशन पर है तब वहां पर अल्फाबेटिकल इस्तेमाल करना है। जैसे देखो यहाँ C H three C H two C H C H three, और सिमिलरली इधर भी है कि C H two C H three C H two C H three. देखो इधर से भी तीसरे नंबर पर है और उधर से भी तीसरे नंबर पर है। तो ए बी सी में अल्फाबेटिकल अगर हम लोग देखेंगे तो ई पहले आता है, तो काउंटिंग जो होगा वह इधर से होगा। काउंटिंग किधर से होगा, इधर से। तो तीसरे नंबर पर इथाइल है तो क्या हो जाएगा three ethyl, three ethyl four methyl, three ethyl four methyl, और टोटल पेरेंट चेन में छह Carbon है तो यह हो जाएगा हेक्सेन। समझ गए। चलो अब हम लोग बात कर लेते हैं कि साइक्लिक कंपाउंड का हम लोग नोमेनक्लेचर कैसे करेंगे, साइक्लिक अल्केन का। ठीक है ना, ये समझ गए आप, इसको नोट कर लीजिए। उसके बाद देखिए कि साइक्लिक कंपाउंड के लिए हम लोग क्या करते हैं। तो साइक्लिक कंपाउंड में ध्यान देना, देखो nomenclature, nomenclature of cycloalkane, nomenclature of cycloalkane. तो साइक्लोअल्केन के नोमेनक्लेचर के लिए क्या करेंगे हम लोग, उसको हम लोग देखते हैं। देखो नोमेनक्लेचर में बदलाव बिल्कुल नहीं होगा। इसमें भी Carbon काउंट करो तो कितना हुआ, एक दो तीन और एक चार हुआ। तो चार Carbon के लिए क्या नाम होता है, ब्यूटेन। अब चूंकि यह रिंग में है तो क्या कर देंगे, पीछे से ऐड कर देंगे साइक्लोब्यूटेन। ठीक है, उसके बाद देखो जैसे यहाँ सब्सटीट्यूएंट भी आ जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मान लो सी एच थ्री है तो क्या हो जाएगा one two three four five और सिक्स। कितने नंबर पर है तो एक नंबर पर है, तो क्या हो जाएगा one methyl, one methyl cyclo, one methyl cyclohexane.
समझ गए ना। अगर दो तीन भी सब्सटीट्यूएंट आ जाए तब भी, भी आपको परेशानी नहीं होना चाहिए। जैसे मान लो कि यहाँ पर सी एच थ्री है और यहाँ पर सी टू एच फाइव है, ठीक है, तो इसको इथे, इथाइल कहते हैं, इसको मिथाइल, तो इथाइल पहले आएगा ए बी सी में, तो इथाइल के तरफ से गिन लेंगे, ठीक है। लिखने का तरीका वही है, क्या हो जाएगा, one ethyl, one ethyl three methyl, three methyl और छह Carbon है तो क्या हो जाएगा, साइक्लोहेक्सेन, ठीक है ना, साइक्लोहेक्सेन। अब जो हम लोग नोमेनक्लेचर पढ़ेंगे वो जो नोमेनक्लेचर होगा वो होगा अल्कीन का और अल्काइन का, ठीक है। तो अल्कीन और अल्काइन के लिए हम लोग देखते हैं, आप इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। देखो अल्कीन दो पार्ट में इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं। अल्कीन का, अल्कीन और इधर है अल्काइन, ठीक है। इसका जो जनरल फॉर्मूला होगा, इसका जनरल फॉर्मूला वो होता है C N H two N, और इसका जो जनरल फॉर्मूला होगा, जनरल फॉर्मूला इसका, इसके लिए लिखना C N H two N minus two होता है, ठीक है। दोनों में सिमिलर रूल्स है कि नियरेस्ट रूल ही अप्लाई करना है। क्या करना है, नियरेस्ट रूल अप्लाई करना है, ठीक है ना। अब नियरेस्ट रूल अप्लाई हम लोगों को करना है तो याद रखेंगे, जैसे एग्जाम्पल देखो, अब एग्जाम्पल देखो, जैसे मान लो कि C H three C H और double bond C H two है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हम लिख देते हैं, पहले ही लिख देते हैं note, apply, apply nearest rule, nearest rule for counting. Counting के लिए हम लोग क्या करेंगे, नजदीक वाला रूल इस्तेमाल करेंगे। सिमिलर प्रॉब्लम हम इधर भी बना रहे हैं, जैसे देखो सी एच थ्री सी और ट्रिपल बॉन्ड सी एच, समझ गए। अब देखो इसमें एक दो तीन मतलब एक नंबर पर अल्कीन है और इसमें एक दो तीन मतलब एक नंबर पर अल्काइन है, तो तुम इसको क्या लिख सकते हो बताओ, तो इसको तुम लिख सकते हो प्रोपीन, ठीक है ना, और पोजीशन वन है तो वन दे देंगे, ठीक है। उसी तरह से देखो जैसे C H three C H double bond C H single bond C H three, तो क्या हो जाएगा वन टू थ्री फोर। देखो इसमें कितने नंबर पर है, तो दो नंबर पर है, और टोटल पेरेंट चेन में Carbon कितना है, चार। आप क्या लिख लोगे, तो ब्यूटीन ब्यूटीन, और पोजीशन को लोकेट कर देना है, तो कितने नंबर पर, दो। इस पोजीशन को तुम पहले भी लोकेट कर सकते हो, तो क्या हो जाएगा टू ब्यूटीन। इसको बीच में भी रख सकते हो, समझ गए ना। पहले लिख लो ब्यूट और उसके बाद लिख लो दो और लास्ट में लिख दो इन, तो क्या हो जाएगा but two ene. Similarly alkyne का भी नोमेनक्लेचर वैसा ही होगा। अब देखो यहाँ पर प्रोपाइन हो जाएगा, क्या हो जाएगा प्रोपाइन, और पोजीशन वन हो जाएगा, ठीक है। एक और एग्जांपल देखो, जैसे C H three C triple bond C और सी एच थ्री, तो क्या हो जाएगा वन टू थ्री और फोर, दोनों तरफ से बराबर था इसलिए हम कहीं से भी काउंटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दो कितने नंबर पर है, दो नंबर पर है, तो इसको तुम लिख सकते हो प्रोपाइन, प्रोपाइन टू, या और इसको तुम लिख सकते हो दूसरा नाम क्या हो जाएगा टू प्रोपाइन, ठीक है ना। और इसको तुम लिख सकते हो कि प्रोप और टू और आइन, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट याद रखना कि अल्कीन और अल्कीन, अल्काइन में दोनों में जो हम लोग काउंटिंग का जो रूल इस्तेमाल करेंगे वो नियरेस्ट होने वाला है, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि कुछ class 10th में जितने भी इंपॉर्टेंट functional group है उसको हम लोग वन बाय वन चार पांच functional group है उसको हम लोग चर्चा करेंगे कि उसका नाम हम लोग कैसे लिखेंगे, कॉमन नेम और इंटरनेशनल नेम भी हम लोग उसको कैसे लिखेंगे। तो देखो, तो सबसे पहला पॉइंट जो होता है कि functional group क्या है। functional group क्या है, तो it is the group of organic compound, it is the group of organic compound, the whole properties of organic compound depends upon it. यह एक organic chemistry का वैसे प्रॉपर्टीज है जिस पर जितने भी कंपाउंड है सब के सब डिपेंड्स करता है, ठीक है। उसी को हम लोग कहते हैं functional group, ठीक है ना। Functional group, the atoms, the atoms और group of atoms which determine the properties of compound is known as functional group, ठीक है। अब देखो उसके बाद एक और पॉइंट है कि होमोलोगस सीरीज किसको कहते हैं। तो जब एक ही functional group हो, आइडेंटिकल functional group हो और उसमें सिर्फ और सिर्फ कनेक्टिविटी अगर इंक्रीज कर जाए, सिर्फ और सिर्फ कनेक्टिविटी इंक्रीज कर जाए तो उसको हम लोग कहते हैं होमोलोगस सीरीज, ठीक है। जैसे मान लो कि जैसे C H three C L है, ठीक है। अब देखो इसी को हम क्या कर देंगे, C H three C H two C L, तो सी एच टू इंक्लूड कर दिए तो इसका जो मिड पॉइंट होगा वो C H two C H two बढ़ते चला जाएगा, ठीक। फिर देखो जैसे मान लो कि C H three C H two C H two और सी एल, अब यहाँ पर भी कितना है तो दो है। तो देखो functional group में कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ है, सिर्फ और सिर्फ एडिशन ऑफ सी एच टू हो रहा है।
इस तरह के जितने भी कंपोनेंट्स होगा सबको हम लोग कहेंगे कि होमोलोगस है, ठीक है। जितना भी है कंपोनेंट है सबको हम लोग क्या कहेंगे कि यह होमोलोगस है, ठीक है ना। होमोलोगस, होमोलोगस सीरीज है, ठीक है ना, होमोलोगस सीरीज है, ठीक, होमोलोगस सीरीज है। सिर्फ और सिर्फ इसमें याद रखना है, इसमें याद रखना कि ये क्या होगा कि C H three C L, C H two C H two रहेगा, C H two C H two connect होते चला जाएगा, उसी को हम लोग कहते हैं कि होमोलोगस सीरीज है, ठीक है। अब देखो कि हम लोग वन बाय वन class 10th में जितने भी फंक्शनल ग्रुप पढ़ना है ना उस पर हम लोग चर्चा करते हैं। तो जैसे हमारा पहला जो फंक्शनल ग्रुप है वो है ईथर, ठीक है। तब देखो हेलोजन से शुरू करते हैं। हमारा पहला है हेलोजन फंक्शनल ग्रुप, ठीक है। तो देखो तो क्या हो जाएगा हेलोजन। हेलोजन में देखो हम बहुत इजी वे में पढ़ा रहे हैं आपको, याद रखिएगा। जैसे मान लो कि इसका फंक्शनल ग्रुप क्या हो जाएगा, फंक्शनल ग्रुप। अब याद रखना है कि हम हर बार फंक्शनल ग्रुप को एफ जी से रिप्रेजेंट करेंगे। फंक्शनल ग्रुप को किससे रिप्रेजेंट करेंगे, एफ जी से, ठीक है। तो फंक्शनल ग्रुप यहाँ पर एक्स हो जाएगा, ठीक है। एक्स बराबर जिसमें हेलोजन में कौन कौन होता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ठीक है ना। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। उसके बाद देखो इसके साथ जो साइड कनेक्टिविटी होगा, साइड कनेक्टिविटी वो क्या हो जाएगा, आर एक्स, ठीक है ना। जिसमें आर हम लोग कहते हैं, आर को कहते हैं कि यह अल्काइल है, यह कैसा है, अल्काइल है। अब इसका दो तरीके का नोमेनक्लेचर होगा, एक कॉमन नोमेनक्लेचर होगा, तो कॉमन नोमेनक्लेचर को, कॉमन नोमेनक्लेचर को हम लोग सी एन से रिप्रेजेंट करेंगे और आयुपैक नोमेनक्लेचर को, आयुपैक नोमेनक्लेचर को हम लोग क्या रिप्रेजेंट करेंगे, आई एन, ठीक है ना। ये सारा सिंबल याद रखना। ये फंक्शनल ग्रुप को एफ जी से लिखेंगे, कॉमन नोमेनक्लेचर को सी एन और आईपैक नोमेनक्लेचर को आई एन से लिखेंगे, ठीक है। तो इसमें जो होगा इसका कॉमन नोमेनक्लेचर वो हो जाएगा अल्काइल को पहले लिखना और उसके बाद हैलाइड फॉर्म लिखना, तो अल्काइल हैलाइड। और इसका इंटरनेशनल नेम जो होगा आईयूपीएसी नेम, वो हो जाएगा dot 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 halo alkane, halo alkane. इसमें बाद में अल्केन लिखेंगे। डॉट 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 जो होता है वो रिप्रेजेंट करता है कि पोजीशन, functional group का पोजीशन कहां पर है, ठीक है ना। ये किसको रिप्रेजेंट करता है? Position of functional group, position of functional group को, ठीक है। अब देखो, जैसे पहला हमारा हेलोजन है, हेलोजन में functional group एक से रिप्रेजेंट करते हैं, उसमें चार आएगा, कौन कौन? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। साइट मतलब कि क्या इसके साथ जुड़ सकता है, तो सिर्फ और सिर्फ अल्काइल जुड़ेगा, अल्काइल जुड़ेगा, ठीक। और कॉमन नोमेनक्लेचर के लिए अल्काइल हैलाइड और इंटरनेशनल आईयूपीएसी के लिए हम लोग क्या लिखेंगे? हेलो अल्केन लिखेंगे। अब देखो, ये बहुत ही आसानी से हम लोग इसको समझ जाएंगे कि कैसे लिखना है। अब देखो, ये जो नोमेनक्लेचर है, यहां से ध्यान दो कि क्या है कि जैसे मान लो कि C H three C L है, तो इसका कॉमन नोमेनक्लेचर में क्या हो जाएगा कि Carbon कितना है, एक, और एक Carbon है तो हमको लिखना है अल्काइल। तो एक Carbon के लिए अल्काइल क्या होता है? मिथाइल, ठीक है। और चूंकि इसके साथ क्लोरीन है तो क्या हो जाएगा? मिथाइल क्लोराइड, ठीक है ना। और इसका आईयूपीएसी जब नेम लिखेंगे तो पहले लिखेंगे हम लोग हेलो, तो क्लोरीन है तो क्लोरो, ब्रोमीन रहेगा तो ब्रोमो, आयोडीन रहेगा तो आयोडो, और उसके बाद लिखना है अल्केन, तो क्या हो जाएगा? हेलो तो क्लोरीन हो जाएगा हेलो के फॉर्म में, तो क्या हो जाएगा देखो क्लोरो, क्लोरो और एक Carbon है तो एक Carbon के लिए हम लोग अल्केन में क्या लिख सकते हैं? मीथेन, ठीक है ना। क्या हो जाएगा? क्लोरोमीथेन। एक और एग्जांपल देखो, जैसे मान लो कि C H three C H two और बी आर है, ठीक है, तो इसका कॉमन नोमेनक्लेचर क्या हो जाएगा? तो कॉमन नोमेनक्लेचर के लिए दो Carbon है तो क्या लिखेंगे? इथाइल, दो Carbon है तो इथाइल, और functional group कौन है? ब्रोमीन, तो इसको लिखेंगे ब्रोमाइड। और इन आईयूपीएसी नेम में इसको हम लोग क्या लिखेंगे? Bromo, bromo ethane, bromo ethane. समझ गए ना बात को? उसके बाद देखो, अगर इसके बाद एक और एग्जाम्पल लेते हैं कि सेकेंडरी और आइसो किसे कहते हैं, ठीक है, तो याद रखना, जैसे दूसरे नंबर पर अगर functional group कनेक्ट है दूसरे नंबर पर, ठीक है ना, दूसरे नंबर पर अगर functional group कनेक्ट है तो उसको हम लोग सेकेंडरी कहेंगे। तो इसमें कॉमन नोमेनक्लेचर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, इसका कॉमन नोमेनक्लेचर इसका क्या हो जाएगा कि सेकेंडरी, सेकेंडरी Methyl secondary, sorry common nomenclature में क्या होगा कि secondary butyl, secondary butyl chloride, ठीक है ना, सेकेंडरी ब्यूटाइल क्लोराइड, ये कॉमन नेम है। दूसरे नंबर पर रहेगा, जैसे वन टू थ्री फोर, जब दूसरे नंबर पर functional group रहेगा तो उसको क्या कहेंगे, सेकेंडरी। अब इसका आईयूपीएसी नेम क्या हो जाएगा बताओ, तो टू क्लोरो, टू क्लोरो, और टोटल पेरेंट चेन में Carbon की संख्या चार है तो टू क्लोरो क्या हो जाएगा, ब्यूटेन। समझ गए ना बात को। इसके बाद उसी तरह से आइसो होता है, तो आइसो के लिए याद रखना कि पहले नंबर पर क्लोरीन होना चाहिए, C H two C L, और अपोजिट साइड से दूसरे नंबर पर एक मिथाइल ग्रुप होना चाहिए, अपोजिट साइड से दूसरे नंबर पर। तो देखो एक नंबर पर हैलोजन है कि नहीं है, एक नंबर पर हैलोजन है और दूसरे साइड से दूसरे नंबर पर मिथाइल है, तो क्या हो जाएगा, इसको हम लोग लिखेंगे कॉमन नोमेनक्लेचर में, तो ये हो जाएगा आइसो, और टोटल चार Carbon है पेरेंट चेन में, तो आइसो ब्यूटाइल और functional group क्लोरीन है तो क्या हो जाएगा, क्लोराइड, तो आइसो ब्यूटाइल क्लोराइड, समझ गए ना। और इंटरनेशनल नेम में देखो तो क्या हो जाएगा, आईपक नेम, तो एक नंबर पर क्लोरो है, दो नंबर पर मिथाइल है, तो क्या हो जाएगा वन क्लोरो, वन क्लोरो और दो नंबर पर मिथाइल है तो two methyl, one chloro two methyl, और उसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे इसको, प्रोपेन, प्रोपेन। ये हमारा पहला functional group था। अब लगभग जितने भी functional group है हम लोग सबको इसी तरह से लिखेंगे, समझ गए ना, सभी को क्या करेंगे हम लोग इसी तरह से लिखेंगे। जैसे देखिए हम बताते हैं, इसको नोट कर लो। देखो जैसे इसके बाद है अल्कोहल, अल्कोहल, तो इसका functional group क्या हो जाएगा, OH। इसके साथ अगर साइड कनेक्टिविटी की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, ROH। इसका कॉमन नेम अगर आप लिखिएगा CN से क्या होगा, कॉमन नोमेनक्लेचर, तो कॉमन नेम अगर लिखते हैं तो क्या हो जाएगा बताओ, मी अल्काइल अल्कोहल, अल्काइल अल्कोहल, ठीक है। अगर इंटरनेशनल नेम इसको लिखना है तो क्या हो जाएगा, अल्केनॉल, एकदम आसान है, कोई दिक्कत नहीं होगा, अल्केनॉल। जैसे देखो कि C H three O H है, ठीक है, तो कॉमन नेम में एक Carbon है तो क्या लिखेंगे, मिथाइल अल्कोहल, ठीक है ना, तो क्या हो गया, मिथाइल अल्कोहल।
और इंटरनेशनल नेम की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, मीथेनॉल, ठीक है ना, मीथेनॉल। यह बहुत पॉइजनस होता है मीथेनॉल, इसीलिए इसको और हम लोग वुड अल्कोहल भी कहते हैं। वुड अल्कोहल एकदम जहरीला होता है, इसके पी लेने के बाद ड्राइनेस ऑफ आई हो जाता है और आदमी मर जाता है, ठीक है ना, मीथेनॉल कहते हैं। अगर एक और एग्जांपल की बात करें, जैसे C H three C H two, मान लो कि C H two O H है, ठीक है, ओ एच है, तो इसका कॉमन नेम क्या हो जाएगा, तीन Carbon है तो तीन Carbon के लिए क्या लिखेंगे, प्रोपाइल और अल्कोहल, ठीक है, प्रोपाइल अल्कोहल, और Carbon तीन है तो इसका इंटरनेशनल नेम क्या हो जाएगा, प्रोपेनॉल। क्या हो जाएगा, प्रोपेनॉल, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग अल्कोहल का नाम लिखेंगे। अगर एक और है जैसे C two H five O H, ठीक है ना, सी टू एच फाइव, तो इसका कॉमन नेम में, कॉमन नेम हो जाएगा इथाइल अल्कोहल। क्या हो जाएगा, इथाइल अल्कोहल, और इंटरनेशनल नाम लिखेंगे तो ये हो जाएगा ethanol. आगे हम लोग ethanol का प्रॉपर्टीज भी देखेंगे, ठीक है। इस तरह से हम लोग इथेन का लिख सकते हैं। उसके बाद देखो, अगर हमको मान लो कि अगर हमको लिखना हो कि अल्डिहाइड का, तो अल्डिहाइड के लिए क्या लिखेंगे, तो अल्डिहाइड, तो इसके लिए सबसे पहला पॉइंट कि functional group आपको ध्यान में रखना है, C double bond O H को कहते हैं, जिसको सिंपली हम लोग सी एच ओ लिखते हैं, ठीक है ना। इसके साथ जो होगा साइड कनेक्टिविटी, वो हाइड्रोजन भी हो सकता है और हाइड्रोजन के साथ साथ अल्काइल हो सकता है, सी डबल बॉन्ड ओ और एच। कॉमन नेम में याद रखना डॉट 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 अल्डिहाइड होता है, हम बताते हैं इंपॉर्टेंट जो है class 10th के पॉइंट ऑफ व्यू से वो बता देंगे। और इसका इंटरनेशनल नेम में होता है dot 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 alkanal. Alcohol में अल्केनॉल था और अल्डिहाइड में अल्केनॉल है। अब देखो इसका नोमेनक्लेचर, जैसे एक अगर Carbon होगा, Carbon की संख्या एक होगा तो कॉमन नोमेनक्लेचर में इसको हम लोग फॉर्म बोलते हैं। कॉमन नाम में इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फॉर्म बोलते हैं। अब फॉर्म के साथ जब हम लोग अल्डिहाइड वर्ड का यूज करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, फॉर्मल्डिहाइड, ठीक है ना, क्या हो जाएगा, फॉर्मल्डिहाइड। और बात इंटरनेशनल नेम के करेंगे तो इसका जो नोमेनक्लेचर है वो क्या है, अल्केनॉल। तो Carbon एक है, एक Carbon के लिए कोड क्या होता है, मीथ, तो हम इसको लिख लेंगे क्या, मीथेनॉल, याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक। एक पॉइंट और एक एक एग्जांपल देखो, जैसे C H three C double bond O और एच है, ठीक है ना, तो इसका जो नोमेनक्लेचर होगा इसमें दो Carbon आ जाएगा, तो कॉमन नेम में याद रखना कि इसको हम लोग बोलते हैं एसीटल्डिहाइड। क्या बोलेंगे इसको? एसीटल्डिहाइड। और दो Carbon है तो इसका इंटरनेशनल नेम क्या हो जाएगा? Ethanol. क्या हो जाएगा? Ethanol. समझ गए ना बात को? चलो अब इसी तरह से अगर हमको कार्बोक्सिलिक एसिड का देखना हो तो क्या होगा, देखो जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड हम वन बाय वन आपको इसलिए बता रहे हैं कि आसानी से समझ जाओगे, ठीक है ना। तो कार्बोक्सिलिक एसिड का functional group क्या हो जाता है? सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच, ठीक है। इसको सिंपली अगर लिखेंगे तो सी डबल ओ एच होगा। इसके साथ साइड कनेक्टिविटी क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन भी हो सकता है या अल्काइल भी हो सकता है, तो एच आर और सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच हो जाएगा। याद रखना इसमें भी कि इसका कॉमन नोमेनक्लेचर जो होगा वो डॉट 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 एसिड होता है, और इसका इंटरनेशनल नोमेनक्लेचर जो होगा वो होगा अल्केनोइक एसिड। यही फॉर्मूला याद रखना है आपको, नोमेनक्लेचर करना आसान हो जाएगा, अल्केनोइक एसिड, ठीक है ना, याद रखना। अब जैसे देखो कि यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच है और फिर यहाँ पर एच है, तो ध्यान से देखो इसमें Carbon कितना है, एक, और एक Carbon को हम लोग क्या बोलते हैं, फॉर्म बोलते हैं। तो इसको कॉमन नेम में इसको क्या लिख लेंगे, फॉर्मिक एसिड। क्या लिखेंगे इसको, फॉर्मिक एसिड। कॉमन नेम कैसा हो जाएगा, फॉर्मिक एसिड। और इंटरनेशनल नेम का तो नोमेनक्लेचर बता दिए हैं, अल्केनोइक एसिड। तो एक Carbon है तो क्या हो जाएगा, मीथेनोइक एसिड। तो क्या लिखेंगे इसको, मीथेनोइक एसिड। समझ गए। उसी तरह से देखो एक और एग्जांपल जो इंपॉर्टेंट है आपको 10th क्लास में याद रखना है। यहाँ आप दो Carbon है, तो वहां हम लोग पढ़े थे अल्डिहाइड में एसिटल्डिहाइड, और यहाँ क्या है, एक Carbon था फॉर्मिक, तो अब दो Carbon है तो क्या लिख लोगे इसको, एसिटिक एसिड। इसी को बोलते हैं क्या, एसिटिक एसिड, ठीक है ना। और इंटरनेशनल नेम अगर हमको इसको लिखना है तो क्या हो जाएगा, ethanoic acid, ethanoic acid, याद रखिएगा ethanoic acid. और एक दो और बचा हुआ है, जैसे एक जो हमारे पास है उसको देखो, उसमें हम लोग जानते हैं कि ईथर ग्रुप है, ठीक है ना। तो ईथर का functional group जो होता है ना वो क्या होगा कि दोनों तरफ से इसमें खाली रहेगा और इसके साथ जो कनेक्टिविटी होगा या आर होगा या सिमिलर भी हो सकता है और आइडेंटिकल भी हो सकता है। देखो तो इसका इंटरनेशनल नेम क्या हो जाएगा, कॉमन नेम तो ये हो गया, इंटरनेशनल नेम हो जाएगा ए, नहीं पहले कॉमन नेम समझ लो। अगर आइडेंटिकल लिखा है ना तो डाई मिथाइल लिखना, क्या डाई अल्काइल, क्या लिखोगे, di alkyl, di alkyl ether, ठीक है ना। और नहीं तो अलग अलग रहेगा तो लिखना इथाइल इथाइल ईथर, समझ गए ना, इथाइल इथाइल ईथर। और इंटरनेशनल नेम में छोटे वाले को लिखना अल्कोक्सी, अल्कोक्सी और बड़ा वाले को लिखना अल्केन। देखो अब दो एग्जाम्पल इसका देखो तो एक जैसे मान लो कि C H three O C H three है, अब दोनों तरफ सिमिलर है तो कॉमन नोमेनक्लेचर में जब हम यूज करेंगे ना तो जब दोनों तरफ सिमिलर रहेगा तो डाई वर्ड का इस्तेमाल करेंगे, तो क्या हो जाएगा, di methyl, di methyl ether, ठीक है। और इंटरनेशनल नेम में अब चूंकि दोनों सिमिलर है तो किसी एक को अल्कोक्सी और किसी एक को अल्केन लिख लेंगे, तो क्या हो जाएगा, एक Carbon है तो अल्कोक्सी तो मतलब मीथ ऑक्सी, तो क्या हो जाएगा मीथ ऑक्सी मीथेन, समझ गए। अब चलो, अब अगर अलग अलग रहता है जैसे सी एच थ्री ओ और सी एच टू और सी एच थ्री है तो इधर अलग है इधर अलग है, मतलब इधर एक ही चेन है उधर कितना है दो है। तो अब इसका जब हम कॉमन नेम लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, इथाइल मिथाइल, इथाइल मिथाइल और ईथर। और इंटरनेशनल नेम में याद रखना कि क्या हो जाएगा कि इसको इंटरनेशनल नेम अगर हम देखते हैं तो छोटा वाला का अल्कोक्सी तो क्या हो जाएगा मिथऑक्सी और उसके बाद हो जाएगा इथेन। Carbon कितना है, दो है, तो इथेन हो जाएगा, ठीक। उसके बाद हम लोग एक और देखते हैं कि अमाइंस का हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है। तो सिमिलर है, अमाइंस में भी कोई चेंजिंग नहीं आएगा, जैसे अमाइंस, ठीक है ना, अमाइन देखो तो इसका functional group क्या हो जाएगा अमाइन का, एन एच टू, ठीक है। इसका साथ जो होगा साइड कनेक्टिविटी वो आर एन एच टू हो जाएगा, ठीक है। इसका कॉमन नेम आसान है, क्या हो जाएगा, अल्काइल अमाइन, अल्काइल अमाइन।
ठीक है ना। इंटरनेशनल में भी और आसान है, क्या हो जाएगा, एमाइनो अल्केन, एमाइनो अल्केन। समझ गए बात को। अब देखो एक एग्जांपल, जैसे मान लो कि C H three, C H two और एन एच टू है, तो Carbon कितना है, एक और एक दो, तो कॉमन नेम में क्या हो जाएगा, ठीक है ना, कॉमन नेम में क्या हो जाएगा, एमिनो इथेन। क्या हो जाएगा, एमिनो इथेन, ठीक है। और इंटरनेशनल नेम में हो जाएगा, सॉरी कॉमन नेम हो जाएगा, कॉमन नेम में ध्यान देना, कॉमन नेम में क्या हो जाएगा कि पहले अल्काइल था, इथाइल अमाइन, इथाइल अमाइन, और इंटरनेशनल नेम में हो जाएगा एमिनो, एमिनो इथेन, ठीक है ना, ठीक। उसके बाद देख लो एक और एग्जांपल देख लो, जैसे C H three, C H two, C H two और सी एच टू और मान लो कि एन एच टू है, तो एक दो तीन चार, तो कॉमन नेम में क्या हो जाएगा, जब स्ट्रेट चेन है और एक नंबर पोजीशन पर रहेगा तो नॉर्मल यूज करते हैं, तो normal, normal butyl, normal butyl amine, और इंटरनेशनल नेम में हो जाएगा, इंटरनेशनल नेम में one amino, one amino butane, ठीक है ना, वन एमिनो ब्यूटेन। इसको याद रखना कि वन एमिनो ब्यूटेन किसको कहते हैं। तो ये मेरा हो गया ब्यूटेन। ये था हमारा टेंथ क्लास में इतने functional group के बारे में पढ़ना था। तो याद रखना functional group का परिभाषा भी, और जिस तरह से नोमेनक्लेचर जिस पैटर्न से बनाए हैं उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए तुम क्वेश्चंस को बनाओगे, ठीक है, आसानी से बन जाएगा। अब देखो हम लोग इसका नेक्स्ट पॉइंट पर चर्चा करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है chemical properties of the carbon compound, ठीक है ना। इसमें पहला जो रिएक्शन है कंबशन रिएक्शन, ठीक है ना, पहला रिएक्शन है कंबशन रिएक्शन। तो देखो कंबशन रिएक्शन जो होता है वो किसको कहते हैं, तो कंबशन रिएक्शन कहने का मतलब यह है कि जब कभी भी कोई भी hydrocarbon को ऑक्सीजन के ऊपर मौजूदगी में अगर हम उसको जलाते हैं, burning of compound in the presence of oxygen, oxygen के मौजूदगी में अगर हम लोग hydrocarbon के कोई भी कंपाउंड को जलाएंगे तो वो कहलाएगा कंबशन रिएक्शन। और आफ्टर रिएक्शन दो टाइप्स के प्रोडक्ट हमको हमेशा हर hydrocarbon में मिलेगा, कौन कौन, सी ओ टू और एच टू ओ, ठीक है ना, सी ओ टू और एच टू ओ, ठीक है, विद द लाइट। अब देखो जैसे कि पहला जो पॉइंट है, पहला कंबशन रिएक्शन की बात करते हैं। जैसे मान लो कि सी एच फोर है और इसको हम वाटर मॉलिक्यूल्स से हम इसको रिएक्शन करा रहे हैं तो बनेगा यह CO2 और प्लस H2O। ध्यान देना, बैलेंस करने के लिए जितना मोल Carbon रहेगा ना, यहाँ Carbon कितना है, एक मोल है, उतना मोल CO2 बनाना, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ऑक्सीजन अब कितना है, दो और एक तीन, लेकिन इधर ऑक्सीजन हमारे पास कितना है, दो है, और हम इसको क्या कर लेंगे, दो, तब देखो तो चार हो गया, तो यहाँ भी हम लोग कर लेंगे दो, बैलेंस कर लेंगे काउंटिंग मेथड से। अब देखो जैसे मान लो कि सी टू एच सिक्स है, ठीक है। अब इसको अगर हम लोग रिएक्शन करा रहे हैं O2 से, तो देखो ध्यान से यहाँ पर Carbon कितना है, दो मोल है, तो two moles of CO2 are formed with H two O, ठीक है ना। अब देखो यहाँ हाइड्रोजन कितना हो गया, छः, और यहाँ हाइड्रोजन कितना है, तीन, तो हम क्या करेंगे इसको थ्री कर देंगे। अब देखो ऑक्सीजन गिनो तो टू टू जा फोर और थ्री कितना हो गया, सेवन, तो यहाँ हो जाएगा सेवन बाई टू, ठीक है। अगर यहाँ Carbon जो होगा अगर इवन नंबर में है तो यहाँ हमेशा फ्रैक्शन आएगा, याद रखना। यही देखो जैसे सी थ्री एच एट है, इसको अगर हम ऑक्सीजन से रिएक्शन करा रहे हैं तो क्या बन जाएगा, three moles of C O two और प्लस एच टू। देखो तो आठ है ना, तो आठ के लिए क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर चार कर देंगे। तो अब देखो थ्री टू जा सिक्स और फोर कितना हुआ, टेन ऑक्सीजन है, तो यहाँ पर फाइव कर लेना। ये कब, अल्केन के लिए बता रहे हैं। इस तरह के रिएक्शन को हम लोग कंबशन रिएक्शन कहते हैं कि जब कभी भी hydrocarbon को, मतलब compound of carbon in terms of the hydrocarbon, उसको अगर हम लोग ऑक्सीजन से अगर ट्रीट कर रहे हैं तो वो जलेगा। जलने के बाद हमेशा याद रखना कि वाटर और सी ओ टू गैस वहां से रिलीज होता है। तो ये हमारा पहला पॉइंट था। दूसरा जो पॉइंट है कि oxidation, the substance which are used for the oxidation are known as oxidising agent. जब कभी भी कोई भी सब्सटेंस ऑक्सीडाइजिंग होता है ना तो वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। और ऑक्सीडेशन का, ऑक्सीडेशन रिएक्शन के लिए ऑक्सीडेशन का मतलब क्या है, ऑक्सीजन का ऐड होना। अब जिस रिएक्शन में ऑक्सीजन ऐड होगा उस रिएक्शन को हम लोग क्या कहेंगे, ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहेंगे, ठीक है। तो आइए कंबशंस के बाद हम आपको ऑक्सीडेशंस के बारे में बताते हैं, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन क्या होगा कि देखो एग्जाम्पल के लिए लेते हैं, ये पॉइंट नंबर बी का चर्चा हम कर रहे हैं कि when, when ethyl alcohol, ethyl alcohol is treated with, is treated with, treated with Alkaline K M N O four, alkaline K M N O four, then then acetic acid are formed, acetic acid are formed, ठीक है ना। जब एसिटिक एसिड बन जाएगा, एसिटिक एसिड, तो उसको हम लोग कहेंगे, क्योंकि देखो अल्कोहल का फॉर्मूला क्या होता है, C two H five O H, ये अल्कोहल है। अब इसको हमको क्या करना है कि अल्कलाइन के एम एन ओ फोर से रिएक्शन कराना है, जैसे अल्कलाइन के एम एन ओ फोर, और इसके साथ ही इसको हम लोग क्या करेंगे कि हीट कर देंगे, तो यहाँ पर यह बन जाएगा C H three C double bond O H. अब गौर से देखो तो यहाँ पर इसमें एक ऑक्सीजन है, ये ethanol है, ठीक है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ethanol. तो इसके पास एक ऑक्सीजन है और यहाँ एसिटिक एसिड बना ना, एसिटिक एसिड। अब एसिटिक एसिड के पास कितना ऑक्सीजन है, दो है, इधर एक ऑक्सीजन है ethanol के पास और इधर दो है, तो ऑक्सीजन जुड़ा, ऑक्सीजन जुड़ेगा तो क्या कहेंगे उसको, बोलो, ऑक्सीडेशन कहेंगे। तो इस प्रोसेस को हम लोग ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहते हैं। The substance which used for the oxidation are known as oxidising agent, ठीक है। अब इसमें ये जो सब्सटेंस है के एम एन ओ फोर का, ये क्या कहलाएगा, के एम एन ओ फोर कहलाएगा कि it is oxidising agent. K M N O four is called oxidising agent, याद रखना, ठीक है। तो चलो बी वन पॉइंट वन हम लोग समझ गए, पॉइंट टू की बात हो गया। अब उसके बाद है कि एडिशन रिएक्शन, ठीक है ना, एडिशन रिएक्शन। तो एडिशन रिएक्शन में क्या होता है, जैसे unsaturated hydrocarbon alkenes and alkynes undergo addition reaction in presence of the catalyst, ठीक है। तो यहाँ पर समझो, हम यहाँ पर जैसे बता रहे हैं कि एडिशन रिएक्शन हम लोग किसको कहते हैं, तो एक saturated के लिए भी बताएंगे और एक unsaturated के लिए भी बताएंगे, ठीक है। तो देखो एडिशन रिएक्शन में हम लोग क्या कहते हैं, reaction methane in the presence of substance. Addition reaction के लिए हम लोग समझते हैं कि क्या होता है। एडिशन रिएक्शन हम लोग unsaturated के लिए भी देखेंगे, saturated के लिए भी देखेंगे, ठीक। आइए जैसे देखते हैं, बहुत आसान है। पहले हम लोग देख लेते हैं unsaturated के लिए, उसमें hydrocarbon के साथ और भी कोई दूसरा सब्सटेंस इंक्लूड कर देंगे, लेकिन चूंकि यहाँ पर hydrocarbon के बारे में पढ़ना है तो सिर्फ और सिर्फ हम किसका चर्चा करेंगे, अल्काइन के लिए। लेकिन सिंगल बॉन्डेड मॉलिक्यूल्स के लिए हम लोग देखते हैं कि जैसे मान लो कि C H three, C H two और सी एल है, ये क्या है, ये भी hydrocarbon है क्लोरीन के फॉर्म में, ठीक है। और इसको हम लोग रिएक्शन करा देते हैं एन ए ओ एच से, ठीक है। तो देखो सोडियम हाइड्रोक्साइड है तो हाइड्रोक्साइड क्या हो जाएगा, हाइड्रोक्साइड नेगेटिव हो जाएगा और सोडियम पॉजिटिव। तो ये वाला नेगेटिव क्या करेगा, यहाँ पर आके अटैक करेगा और ये आगे की तरफ चला जाएगा। तो यहाँ क्या बना, C H three C H two O H, ठीक है। तो ये हमारा टेंथ के सिलेबस में नहीं पढ़ना है, ये हमारा टेंथ के सिलेबस में नहीं है, ठीक है सर। लेकिन ये वाला जो रिएक्शन है, जैसे मान लो कि हाइड्रोजन है, Carbon है, हाइड्रोजन है, डबल बॉन्ड Carbon है, हाइड्रोजन है और फिर हाइड्रोजन है। अब इसको हम लोग रिएक्शन करा लेते हैं निकेल के मौजूदगी में हाइड्रोजन से, तो क्या हो जाएगा कि यहाँ हाइड्रोजन का एडिशन हो जाएगा, ठीक है। इसी रिएक्शन को हम लोग एडिशन रिएक्शन कहते हैं, चाहे वो अल्काइन क्यों ना हो, इसको भी अगर Ni से रिएक्शन करा देंगे, ठीक है ना, तो यह बन जाएगा अल्केन, ठीक है, C H three C H three. इस रिएक्शन को हम लोग कहते हैं सबातियर और सेंड्रेंस रिएक्शन, ठीक है। वेन अल्कीन और अल्काइन, अल, अल्कीन और alkyne is treated with hydrogen presence of catalyst, then alkane are formed. This reaction is called Sabatier and Sanders reaction. लेकिन ये class 10th में नहीं जिक्र करना है, क्लास ये 12 में है, इलेवेंथ में। सिर्फ आपको यही याद रखना है कि जब डबल बॉन्डेड और ट्रिपल बॉन्डेड अगर hydrocarbon है उसको निकेल के साथ हाइड्रोजन देंगे तो हमेशा याद रखना कि जितना भी डबल बॉन्ड है उस सबको रिलीज करके वहां पर हाइड्रोजन हम लोग ऐड कर देंगे। इस रिएक्शन को हम लोग कहते हैं कि यह एडिशन रिएक्शन है। पॉइंट नंबर सी हम लोगों का हो गया। पॉइंट फोर है, लास्ट है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है ना, कि सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन किसे कहते हैं। तो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में होता क्या है कि एक एलिमेंट को डिस्प्लेस करके सब्स्टिट्यूट करके दूसरा एटम से जाके कनेक्ट हो जाएगा, वैसे रिएक्शन को हम लोग सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कहते हैं। The chemical reaction in which one atoms is substituted by the other atoms और group known as substitution reaction. तो अब सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में hydrocarbon पर कैसे होगा उस पर हम लोगों को चर्चा करना है, ठीक है। अब जैसे मान लो कि हमको मिथाइल एक पॉइंट है, जैसे मिथाइल hydrocarbon है, उसको हमको क्लोरीन से रिएक्शन कराना है in the presence of sunlight, तो कैसे होगा आइए उसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो ये लास्ट पॉइंट है हमारा अभी इस रिएक्शन का। और सबसे पहले इसमें सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, तो इसमें saturated hydrocarbon में रिएक्शन होगा methane in the presence of, इसका याद भी रख लेना है, इसका डेफिनेशन हम यहाँ लिख देते हैं कि when, when one atoms और group, group substitute, by another, another atoms or group, another atoms or group, then it is called, then it is called substitution reaction, substitution reaction. मिसाल के तौर पर जैसे देखो कि CH4 is treated with Cl2 in the presence of sunlight, इसको हम लोग एनर्जी कहते हैं, इसको हम लोग क्या कहते हैं, एनर्जी कहते हैं, या इसी को हम लोग और सनलाइट कहते हैं। क्या कहेंगे, सनलाइट, ठीक है ना, सनलाइट। तो अब इसके वजह से जो सब्सटीट्यूट होगा, जैसे मान लो कि चार हाइड्रोजन है तो चार बार चांस है सब्सटीट्यूट होने का। मान लो कि फर्स्ट टाइम में क्या किया कि क्लोरीन एक हाइड्रोजन को रिलीज किया, जैसे यहाँ जो है वो देखो, जैसे तो क्या बच जाएगा, सी एच थ्री सी एल। हो सकता है कि एक बार में दो एटम्स को सब्सटीट्यूट करें तो दूसरा भी प्रोडक्ट बन जाएगा, वो क्या हो जाएगा, C H two C L two, ठीक है। हो सकता है कि तीन हाइड्रोजन को, तो क्या हो जाएगा, सी एच थ्री, सॉरी क्या हो जाएगा, सी एच सी एल थ्री, और एक और हो सकता है सी सी एल फोर। तो इसमें पॉसिबल जो प्रोडक्ट होगा, जब मीथे, मीथेन को क्लोरिनेशन करेंगे तो कुल मिला के चार तरीके का प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। इसका डिटेल स्टडी क्लास इलेवेंथ में पढ़ना है। आप यहाँ पर सिर्फ याद रखिएगा कि कोई भी एक कंपोनेंट्स अगर, अगर मान लो कि हाइड्रोकार्बन का है, मीथेन हो, ईथेन हो, तो वहाँ पर जब सनलाइट और एनर्जी कह सकते हो उसके उपस्थिति में क्लोरीन से अगर हम लोग रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पर प्रोडक्ट बनेगा। उस रिएक्शन को हम लोग कहते हैं सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, मतलब एक एटम्स दूसरे एटम्स को सब्सटीट्यूट कर देता है, ठीक है। तो ये चारों पॉइंट है। इसमें क्या पढ़े थे, कंबशन रिएक्शन में हाइड्रोकार्बन को ऑक्सीजन से रिएक्शन कराएंगे तो कंबशन कहलाता है, ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीडेशन कहलाता है, और जिसके वजह से जुड़ेगा उस एजेंट को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहते हैं। एडिशन रिएक्शन में क्या बताएं, unsaturated और saturated दोनों केस में बताए हैं, ठीक है। और ये आपका सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है, ठीक है। आइए अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि, कि इंपोर्टेंट कार्बन कंपाउंड, ठीक है ना, जिसमें पहला आता है कि अल्कोहल। तो अल्कोहल किसको कहेंगे, जिसमें सिंपली OH मॉलिक्यूल्स रहेगा ना, उसको हम लोग अल्कोहल कहते हैं, तो ठीक है। तो इसका मेन जो कंटेनिंग ग्रुप होगा वो अटैच्ड होगा OH ग्रुप से, उसको हम लोग अल्कोहल कहेंगे, ठीक है। अल्कोहल में C two H five O H को हम लोग कहते हैं कॉमनली कि यही अल्कोहल है, ठीक। अब इसमें ध्यान दो कि इसमें क्या कह रहा है कि इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ ethanol, इसको हम लोग क्या कहते हैं, ethanol. अब इसका इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जैसे रिएक्शन विद सोडियम, ठीक है ना। अब सोडियम के साथ इसको रिएक्शन करना है, देखो तो जैसे C two H five O H, ठीक है, वीक है तो टू मोल्स अगर हम सोडियम को लेते हैं तो दो मोल इसको भी कर लेंगे, तो ये इजीली कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, पता है, सॉल्ट ऑफ अल्कोहल में। तो क्या हो जाएगा, two moles of C two H five O N A और प्लस एच टू गैस रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसका प्रॉपर्टीज है। Due to its weakly acidic nature ethanol react with the sodium to liberate H two gas, ठीक है। जब यह ethanol सोडियम से रिएक्शन करेगा तो रिएक्शन करने के बाद हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा, ठीक है, उसी को हम लोग कहते हैं रिएक्शन विथ सोडियम। दूसरा जो हमारा इसका प्रॉपर्टीज है reaction with concentrated H two S O four. अब देखो इसी को जब हम concentrated H two S O four से रिएक्शन कराएंगे, जैसे C two H five O H is treated with concentrated H two S O four, is concentrated H two S O four, ठीक है ना, concentrated H two S O four. तो यहाँ जब concentrated H two S O four से रिएक्शन कराएंगे तो ये बन जाएगा सी टू एच फोर और प्लस एच टू ओ मॉलिक्यूल्स, ठीक है ना, एच टू ओ मॉलिक्यूल्स। तो ये इसका प्रॉपर्टीज है कि सोडियम के साथ ethanol का रिएक्शन कैसा होगा और फिर उसके बाद कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ इसका रिएक्शन कैसा होगा। याद रखना एच टू एस ओ फोर के साथ अगर रिएक्शन हम लोग सोडियम के साथ रिएक्शन करा रहे हैं तो हाइड्रोजन गैस लाइब्रेट होगा, और अगर हम लोग concentrated H two S O four के साथ रिएक्शन करा रहे हैं तो वहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल्स रिलीज होगा, ठीक। उसके बाद अल्कोहल एज ए फ्यूल, याद रखना कि अगर, अगर हम लोग इसको मिटा देते हैं, अगर हम लोग याद रखना कि अल्कोहल को जैसे पेट्रोल में, पेट्रोल में 20% अगर अल्कोहल मिक्स कर देते हैं, 20% अल्कोहल मिक्स कर देते हैं तो इसको हम लोग गैसोल कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? गैसोल कहते हैं, ठीक है। तो इसी वजह से ethanol को हम लोग फ्यूल के रूप में भी इस्तेमाल करते हैं। ethanol को क्या करते हैं? फ्यूल के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो इसके प्रॉपर्टीज ऑफ ethanol का दो पॉइंट्स आप याद रखिएगा। पहला पॉइंट यह है कि अगर इसको सोडियम से रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, तो हाइड्रोजन एच टू गैस रिलीज होगा, और अभी आपको हम रिएक्शन बता भी दिए हैं। दूसरा है कि अगर कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर से रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पर एच टू ओ मॉलिक्यूल्स हमारे रिलीज होगा, वो बात को आप याद रखेंगे। उसके बाद देखिए कि <clears throat> जैसे कि harmful effect of the drinking alcohol क्या होता है। देखो इसका दो हार्मफुल इफेक्ट है, एक कि बनाने के दरमियान अगर मिस्टेक हो गया तो जैसे अल्कोहल सिंपली जो होता है, अल्कोहल सिंपली हम लोग किसको कहते हैं, C two H five O H को कहते हैं, ठीक है ना, ये हमारा अल्कोहल है। अगर प्रिपरेशन के दौरान, प्रिपरेशन के दौरान गलती से इसमें थोड़ा बहुत इम्प्यूरिटी के तौर पर, इम्प्यूरिटी के तौर पर अगर मिथाइल अल्कोहल रह जाता है, मिथाइल अल्कोहल, तो मिथाइल अल्कोहल बहुत पॉइजनस होता है, ठीक है ना। तो इसमें क्या होगा कि इंसान का बॉडी जो होगा एक लकड़ी के तरह, वुड के तरह बिहेव करेगा और डेथ हो जाता है। इसमें बहुत जल्दी आई जो होता है वो डैमेज हो जाता है, आंख जो होगा वो ड्राई हो जाएगा, तो उससे दिखना बंद हो जाएगा। तो अल्कोहल का हार्मफुल इफेक्ट यही है कि 20% अगर, अगर थोड़ा सा भी इम्प्यूरिटी के तौर पर अगर उसमें मिथाइल अल्कोहल मौजूद है तो वो काफ़ी हार्मफुल हो जाएगा, उससे इंसान मर भी जाता है। दूसरा पॉइंट देखो, अगर कोई रेगुलरली इसका ज़्यादा मात्रा में अगर इस्तेमाल करता है, ठीक है, रेगुलरली ज़्यादा मात्रा में अगर इसका इस्तेमाल करता है तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो डैमेज पार्ट जो होगा शरीर का वो लीवर होता है, ठीक है। लीवर सबसे जल्दी डैमेज होगा कि अगर heavy amount of alcohol taken daily regularly then liver may be damage, liver खराब हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए इससे बचना चाहिए, समझ गए ना, ये बहुत बेकार चीज है। और एक इम्प्यूरिटी के वजह से, जैसे अगर मिथाइल अल्कोहल जैसे C H three O H अगर अल्कोहल में मिक्स हो गया तो ये सबसे खतरनाक होता है, समझ गए ना, ये सबसे खतरनाक होता है जो कि एकदम इंसान को खत्म कर देता है, ठीक। तो इस बात को याद रखिएगा। उसके बाद दूसरा कंपोनेंट्स है एसिटिक एसिड, ठीक है ना। एसिटिक एसिड तो क्या होता है कि ethanoic acid commercially known as the acetic acid belongs to the group of the carboxylic acid. Acetic acid का केमिकल फार्मूला क्या हो जाएगा, C H three C double O H, ठीक है। अब चलो इसके प्रॉपर्टीज पर हम लोग चर्चा करते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए। अब देखो Chemical Properties में अगर हम लोग बेस के साथ रिएक्शन करा देते हैं, ठीक है ना, बेस के साथ रिएक्शन करा देते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड को, तो कोई सोडियम हाइड्रोक्साइड है, तो अब यहाँ पर जो बन रहा है क्या है, सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है ना। जैसे मान लो कि सी एच थ्री और सी डबल ओ एच इसको रिएक्शन करा रहे हैं two moles of N A O H के साथ, तो ये क्या बन रहा है, two moles of C H three और सी और डबल बॉन्ड ओ, ओ और एन ए, तो इसी को हम लोग कहते हैं salt of carboxylic acid, salt of carboxylic acid, इसको क्या कहेंगे हम लोग, सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड हम लोग कहते हैं, समझ में आया। दूसरा है reaction with the carbonate and bicarbonate. अगर कार्बोनेट के साथ रिएक्शन करेंगे तो क्या बनेगा, बाइकार्बोनेट के साथ में रिएक्शन करेंगे तो क्या बनेगा, तो कार्बो बाइकार्बोनेट N A two C O three को कहते हैं, बाइकार्बोनेट N A HCO3 को कहते हैं। तो जब कार्बोनेट के साथ रिएक्शन करेगा तो सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड, और चाहे बाइकार्बोनेट के साथ में रिएक्शन करेगा तभी भी सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा। इस रिएक्शन में, इस रिएक्शन के होने के बाद हमारे पास जो मिलेगा वो वाटर मॉलिक्यूल्स मिलेगा, समझ गए ना, एच टू ओ मॉलिक्यूल्स मिलेगा, ध्यान देना, ठीक। और अगर हम कार्बोनेट के साथ कर रहे हैं तो सोडियम कार्बोनेट के साथ तो दो अलग एक्स्ट्रा मिलेगा, एक सी ओ टू और दूसरा वाटर मॉलिक्यूल्स मिलेंगे, ठीक है ना। अगर कार्बोनेट के साथ में कर रहे हैं तो यहाँ वाटर मॉलिक्यूल्स भी और सी ओ टू मिलेगा, लेकिन हर बार इसके प्रॉपर्टीज में यही बनेगा। उसके बाद है रिएक्शन विद द अल्कोहल। अगर हम लोग इसको अल्कोहल के साथ रिएक्शन करा रहे हैं तो अल्कोहल के साथ रिएक्शन कराने के बाद हमेशा याद रखना कि अल्कोहल, एक काम करो इस सबको मिटा देते हैं, अल्कोहल और प्लस कार्बोक्सिलिक एसिड, अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड को हम लोग रिएक्शन कराएंगे तो यह बनेगा ऑलवेज ईस्टर। ये क्या बनेगा? ईस्टर। तो when alcohol and carboxylic acid is treated then the ester are formed known as esterification. इसी पॉइंट को हम लोग कहते हैं कि यह एस्टेरिफिकेशन है। तो देखो यहाँ कार्बोक्सिलिक एसिड और इथाइल अल्कोहल को रिएक्शन करा रहे हैं तो क्या बन रहा है? ईस्टर बन रहा है, समझ गए। जैसे देखो C H three C double O H और plus C two H five O H, तो यहाँ से जो मॉलिक्यूल्स बनेगा वो बन जाएगा C H three C double O. तो इसको बना लो, क्या हो जाएगा सी डबल वन ओ और फिर उसके बाद ओ और सी टू एच फाइव, ठीक है ना, C two H five plus water molecules बाहर निकल जाएगा। तो इस प्रोसेस को एस्टेरिफिकेशन कहते हैं। और इसके पास, इस ईस्टर के पास कैपेसिटी होता है कि फिर से रिकम्बाइन होके वापस कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल दे दे। एस्टेरिफिकेशन तो आप समझ गए। एस्टेरिफिकेशन किसको कहते हैं कि जब कभी भी कार्बोक्सिलिक एसिड और और अल्कोहल को रिएक्शन कराएंगे तो वो ईस्टर बनेगा, और ईस्टर के बनने के प्रोसेस को एस्टेरिफिकेशन कहते हैं, ठीक है ना। और एस्टेरिफिकेशन में जब भी, भी कोई ईस्टर बनेगा तो इसके पास कैपेसिटी होता है कि वापस फिर से यह कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल दे दे, ठीक है ना। इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं सपनिफिकेशन, ठीक है ना, स्नोफिकेशन इसको हम लोग कहते हैं। याद रखना इस दोनों पॉइंट का। Ester react is the presence of the acid और base to give back the alcohol and carboxylic acid, ठीक है, इसी को हम लोग कहेंगे एस्पोनिफिकेशन, ठीक है। तो इस पॉइंट को याद रखना, ये Chemical Properties था किसका, अल्कोहल का। उसके बाद थोड़ा सा हम लोगों को चर्चा करना है सोप एंड डिटर्जेंट क्या होता है। तो इसमें सिंपली आपको याद रखना है कि सोप जो होता है सोडियम और पोटेशियम का long chain of carboxylic acid का होता है। सोडियम और पोटेशियम का लॉन्ग चेन, लंबा चेन, मतलब कम से कम सी सेवेंटीन, ठीक है ना, सी सेवेंटीन तब भी जाके होगा। लॉन्ग चेन कहने का मतलब है सोडियम और पोटेशियम का सी सेवेंटीन एच थर्टी फाइव और उसके बाद एन ए या के, ठीक है ना। तो इससे जो सब्सटेंस बनेगा उसको हम लोग सोप कहते हैं। और यही डिटर्जेंट में long chain of carboxylic acid का होगा, किसका, तो ammonium sulphate and salt of carboxylic acid का, ठीक है। तो ये मेरा टेंथ क्लास का बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, आप इसको देख लेंगे, पूरा हंड्रेड परसेंट इसमें पूछे गए सवाल आपका कंप्लीटली बन जाएगा, ठीक है ना। तैयार कर लेना इसका। ये जो चैप्टर है केमिकल कंपाउंड, ये क्लास टेंथ के बहुत हाई वेटेड चैप्टर है, तो इसको प्रिपेयर करना छोड़ना मत, ठीक है ना। Thank you for the watching.